आज की वीडियो के अंदर हम लोग WordPress को यूज़ करके एक ट्रैवल बुकिंग की website को क्रिएट करेंगे। इस website के ऊपर तमाम वो फीचर है जो किसी भी ट्रैवल बुकिंग की website पे होना चाहिए, जैसे कि आप यहाँ पे ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हो, रूम्स की अवेलेबिलिटी चेक कर सकते हो, यहाँ पे कितने लोग आपके ट्रिप पे आएंगे, सारे के सारे डिटेल्स, डेस्टिनेशंस जो भी है आप यहाँ पे डिटेल्स को प्रोवाइड कर सकते हो, उनको सेलेक्ट कर सकते हो, ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो और प्रॉपर तरीके से यहाँ पे अपने लिए एक डेस्टिनेशन, एक टूर प्लेस, एक रूम, सारा कुछ आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे बुक कर सकते हो। इस website को बनाने के लिए हम यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ फ्री रिसोर्सेज का यूज़ करेंगे, जैसे कि free theme, free page builder, free plugins and free resources. तो जो भी हम यहाँ पे करेंगे वो 100% यहाँ पे फ्री होगा। आप इस website को मेरे स्टेप्स को फॉलो करके बहुत ही इजीली क्रिएट कर सकते हो। तो डायरेक्टली हम लोग जंप करते हैं यहाँ पे प्रैक्टिकल की तरफ और देखते हैं कि आप यहाँ पे क्या सीखने वाले हो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, इस जगह पे आप अपने अकॉर्डिंग एक लोगो लगाओगे। ये आपका नेविगेशन बार है। यहाँ पे home, activities, destination, trip types, trips, pages का एक ऑप्शन है, आप अपने अकॉर्डिंग क्रिएट कर लेना। कॉन्टैक्टस और एक सर्च का ऑप्शन है, आप इसमें अपने अकॉर्डिंग चीज़ों को कम ज़्यादा कर सकते हो। बैकग्राउंड में एक इमेज है, जो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ वो 100% एडिटेबल है, आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो एडिट। यहाँ पे आपका कोई टैगलाइन होगा, इस जगह पे आपका एक गेट स्टार्टेड का बटन है। अगर हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो एक सेपरेट पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ये एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है, यहाँ पे प्रॉपर तरीके से आप यहाँ पे फिल्टर कर सकते हो कहाँ पे आपको घूमना है, डेस्टिनेशन क्या है। तो जो भी आपके डेस्टिनेशन है आप यहाँ पे उसको लिस्ट कर दोगे। एक्टिविटीज़, उस जगह पे आप क्या-क्या कराते हो, हाइकिंग है, हॉट एयर बलून है, जंगल सफारी है, क्या है, वो डिटेल्स आप यहाँ पे दे सकते हो। ड्यूरेशन क्या है, भाई कितने दिन के लिए जाना है वो डिटेल आप यहाँ पे मेंशन करोगे। बजट कितना है वो आप यहाँ पे दिखा सकते हो और प्लान्स को सर्च कर सकते हो। ठीक है, हम यहाँ पे देखते हैं जो पेज ओपन हुआ है वो कुछ इस तरीके का है। इसको हम आगे जा कर के और डिटेल में समझेंगे। नीचे आएंगे तो यहाँ पे सर्विसेज हैं और इनके बारे में है कुछ, आप इन पे ट्रस्ट कर सकते हो, नहीं कर सकते हो, क्यों इन्हीं को सेलेक्ट करना चाहिए, ट्रस्टेड पेमेंट सिस्टम है, अवार्ड विनिंग कंपनी है, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे दिखाओगे। पॉपुलर पैकेजेस का भी सेक्शन है, यहाँ पे आपके सामने पॉपुलर पैकेजेस आएंगे, उनके प्राइस आएंगे, होटल का नेम आएगा, लोकेशन का नेम आएगा और कितने दिन का ट्रिप है आप यहाँ पे देख सकते हो। हम इवन इनको यहाँ पे डिटेल्स में भी चेकआउट कर सकते हैं। आप यहाँ पे देखोगे टाइटल है, ड्यूरेशन है, उसका एक इमेज है, यहाँ पे आपको डिस्काउंट, प्राइस और स्लाइडर भी है, यहाँ पे आप देख सकते हो। नीचे इस ट्रिप के सारे के सारे डिटेल्स यहाँ पे प्रेजेंट है। ट्रिप का ओवरव्यू है, आप यहाँ पे क्या कराओगे क्या नहीं कराओगे, उसके नीचे यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा एक फॉर्म है और साइड में आपके पास दिख रहा है एक साइड बार भी यहाँ पे प्रेजेंट है।
इसी जगह पे हमारे पास आइटिनरी का ऑप्शन है। यहाँ पे आप चीज़ें बता सकते हो कि बेसिकली ये फीचर्स है, क्या-क्या होने वाला है। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे लिखोगे। कॉस्ट है, कितना कॉस्ट इन्वॉल्व होगा, क्या-क्या इंक्लूडेड है, ये जो आपने पैसे लिए हैं उसमें आप क्या-क्या प्रोवाइड करोगे, क्या-क्या प्रोवाइड नहीं करोगे, वो डिटेल्स यहाँ पे है। ट्रिप का अगर कोई पेज है यहाँ पे, कोई रिलेटेड क्वेश्चंस है आप यहाँ पे दिखा सकते हो, कोई मैप है तो वो भी आप यहाँ पे दिखा सकते हो। राइट हैंड साइड पे हमारे पास चेक अवेलेबिलिटी का ऑप्शन है, वो भी हम देख सकते हैं, इसको बाद में डिस्कस करेंगे। इसके नीचे आओगे तो यहाँ पे आपके सामने एक बढ़िया सा इमेज लगा है बैकग्राउंड में, फीचर ट्रिप है, कोई टॉप ट्रिप जो है वो यहाँ पे दिखा सकते हैं और इसके डिटेल को भी चेक कर सकते हैं। इसके नीचे जो डिस्काउंटेड वाले डील्स होंगे आप उनको हाईलाइट कर सकते हो। और उसके भी नीचे अगर हम बात करें तो पॉपुलर डेस्टिनेशंस कौन-कौन से हैं, जैसे कि पेरिस है, आईफिल टावर है, मालदीव्स है, भूटान है, जो भी है हम यहाँ पे उसको लिस्ट कर सकते हैं। कुछ एक्टिविटीज़ का एरिया है, इसके ऊपर भी क्लिक करके हम इसके डिटेल्स को देख सकते हैं। इसके नीचे आपके कुछ ब्लॉग पोस्ट है और उसके नीचे एक कॉमन सा फुटर है जो हर एक पेज के ऊपर प्रेजेंट होगा। इस जगह पे आप अपना phone number, email address, address और सोशल मीडिया के लिंक्स जो हैं वो प्रोवाइड कर सकते हो। तो ये पेज हमारा यहाँ पे ओपन हो चुका है। हाइकिंग वाला पेज यहाँ पे ओपन हो गया, आप यहाँ पे उसके डिटेल्स को देख सकते हो और इवन इनके ऊपर भी क्लिक करके इनके पर्टिकुलर डिटेल्स को भी हम यहाँ पे देख सकते हैं। तो फिलहाल के लिए मैं इसको यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। अब हम चलते हैं यहाँ पे हमारे एक्टिविटीज़ के पेज के ऊपर। तो ये हमारा एक्टिविटीज़ का पेज है, कौन-कौन से एक्टिविटीज़ आपके पास प्रेजेंट है आप यहाँ पे अपने यूज़र को वो दिखा सकते हो। और अगर वो इसके व्यू ऑल के ऊपर क्लिक करेगा तो इस पर्टिकुलर एक्टिविटी का डिटेल यहाँ पे दिखाई देगा, जो भी आपने प्रोवाइड किया हो प्रॉपर तरीके से यहाँ पे वो विजिबल होने वाला है। इसी के साथ साथ एक डेस्टिनेशन का भी पेज यहाँ पे प्रेजेंट है, यहाँ पे आपके मल्टीपल डेस्टिनेशंस दिखाई देंगे और अगर व्यू ऑल के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस पर्टिकुलर डेस्टिनेशन के डिटेल्स भी यहाँ पे हमें देखने को मिल रहे हैं। ट्रिप टाइप्स का भी एक ऑप्शन है, इसके अंदर आपके अलग-अलग ट्रिप के जो टाइप्स हैं वो आप यहाँ पे लिस्ट कर सकते हो। ट्रिप्स के अंदर हमारे पास यहाँ पे प्रॉपर तरीके से फिल्टर का ऑप्शन मिलता है, जैसे कि ट्रिप की लिस्टिंग है, क्राइटेरिया है, डेस्टिनेशंस हैं, आपको कौन सा डेस्टिनेशन की चीज़ें चाहिए वो यहाँ पे सेलेक्ट करो, सिर्फ उन्हीं की चीज़ें लिस्ट होके आएंगी। किस प्राइस रेंज में चाहिए है, कितना ड्यूरेशन चाहिए है वो सेलेक्ट करो। आप प्रॉपर तरीके से यहाँ पे इसको फिल्टर कर सकते हो, इसके डिटेल्स को देख सकते हो। अगर मैं यहाँ पे व्यू डिटेल्स के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देखोगे इसका डिटेल आ गया। अगर मैं यहाँ पे चेक अवेलेबिलिटी पे क्लिक करूँ कि इतने तारीख को भाई जाओगे क्या, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, कहते हैं कितने लोग हैं यहाँ पे, अडल्ट में कितने हैं, मैंने कहा यहाँ पे अडल्ट में पाँच लोग हैं। प्रोसीड टू चेकआउट के ऊपर हमें यहाँ पे क्लिक करना है तो आप देखोगे दो स्टेप पूरे हो गए, बिलिंग का स्टेप रहता है और फिर पेमेंट रहता है। कोई कूपन कोड है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। इस जगह पे आपको अपने बेसिक डिटेल्स प्रोवाइड करने हैं एंड बुक नाउ के ऊपर क्लिक करना है। तो मैंने यहाँ पे अपने बेसिक डिटेल्स प्रोवाइड कर दिए हैं। बुक नाउ के ऊपर जैसे ही हम क्लिक करेंगे हमारे सामने बुकिंग का पेज ओपन हो जाएगा। तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो।
सारे डिटेल्स हमारे पास यहाँ पे आ चुके हैं और जो भी डिटेल्स आप यहाँ पे उनको चेक कर सकते हो। मैं जो आपको बना करके दिखाऊंगा उसमें ऑनलाइन पेमेंट भी हम यहाँ पे रिसीव करेंगे। तो आपको कार्ड से पेमेंट लेना है, Google Pay, UPI, bank transfer, जो भी ऑप्शन आपको चाहिए वो भी हमारे website के ऊपर प्रेजेंट होगा। मल्टीपल पेजेस हैं, आपको जो पेज बनाना हो आप यहाँ पे बना सकते हो। इसी के साथ साथ एक कॉन्टैक्टर्स का पेज भी यहाँ पे प्रेजेंट है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये हमारा एक कॉन्टैक्टर्स का पेज है। तो कुछ इस तरीके की website हमारी रहने वाली है जिसके ऊपर तमाम वो फीचर होंगे जो किसी भी बुकिंग website के ऊपर होना चाहिए, चाहे वो डेस्टिनेशंस हो, फिल्टर करना हो, ड्यूरेशन को सेलेक्ट करना हो, ऑनलाइन बुकिंग कराना हो, ट्रिप शो कराना हो, कुछ भी, ये सारा कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट आप मेरे स्टेप्स को फॉलो करके बिना किसी प्रायर कोडिंग नॉलेज के बहुत ही ईजिली कर सकते हो। मैं इस website को डायरेक्टली ऑनलाइन बनाने वाला हूँ क्योंकि ये जनरली आप किसी क्लाइंट के लिए बनाओगे या फिर आपके बिजनेस को ऑनलाइन लाने के लिए बनाओगे। लेकिन अगर आप करंटली स्टूडेंट हो और आपको सिर्फ बना के देखना है कि कैसे ये प्रोसेस काम करता है, तो आप इसको अपने कंप्यूटर के ऊपर भी कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कि WordPress को अपने ही कंप्यूटर पे कैसे इंस्टॉल करना है। लेकिन मैं यहाँ पे डायरेक्टली ऑनलाइन करने वाला हूँ। किसी भी तरीके की website को बनाने के लिए और उसे ऑनलाइन लेकर के आने के लिए हमें कम से कम दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है। एक होता है Domain नेम, दूसरा होता है hosting. Domain नेम होता है नाम, पहचान, आइडेंटिटी, जैसे Google dot com, Facebook dot com, YouTube dot com, हमारे केस में DomainRacer डॉट कॉम। ऐसे ही आपने भी कुछ ना कुछ नाम सोचा होगा जिसके ज़रिए आप अपने इस टूर एंड ट्रैवल के website को ऑनलाइन लेकर के आओगे। ये कहलाता है आपका Domain नेम। hosting होता है स्टोरेज प्लेस, जहाँ पे आपकी website की सारी फाइल्स, सारे इमेज को आप स्टोर करके रखोगे। तो अगर आप DomainRacer डॉट कॉम पे आओगे तो इन दोनों ही सर्विसेज को आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। हमें जाना है यहाँ पे web hosting के पेज के ऊपर। यहाँ पे आप रीड आउट कर सकते हो। DomainRacer आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करते हैं, pure S S D disk space, free S S L certificate, secured and twenty time server आपको फास्ट मिल जाता है। प्राइसिंग प्लान की अगर हम बात करें तो बेसिक प्लान स्टार्ट होता है फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से। इसके अंदर आप एक website को होस्ट कर सकते हो, एक G B S S D की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, पाँच जी बी की बैंडविड्थ है और लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। पर्सनल प्लान के अंदर आप एक website को होस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड एस एस डी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, बैंडविड्थ अनलिमिटेड है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और प्रीमियम एसईओ टूल आपको फ्री मिलता है। सिल्वर प्लान के अंदर आप तीन website को होस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड एस एस डी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, बैंडविड्थ अनलिमिटेड है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और प्रीमियम एसईओ टूल आपको फ्री मिलता है। एडवांस प्लान के अंदर आपको एक Domain नेम फ्री मिल जाता है, अनलिमिटेड वेबसाइट्स को यहाँ पे होस्ट कर सकते हो, बैंडविड्थ भी अनलिमिटेड है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और प्रीमियम एसईओ टूल आपको फ्री मिलता है। एडवांस प्लान आईटी इंडस्ट्री वालों के लिए, फ्रीलांसर्स के लिए, वेब डिजाइनर डेवलपर्स के लिए बेस्ट है, क्योंकि यहाँ पे आपको एक Domain नेम फ्री मिलता है, साथ में आप अनलिमिटेड वेबसाइट्स को होस्ट कर सकते हो और इन तीनों ही प्लान के अंदर आपको प्रीमियम एसईओ टूल फ्री मिलता है। इसकी हेल्प से आप अपने website की एसईओ कर सकते हो और उसे रैंक करा सकते हो। तो आप अपने बजट, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से DomainRacer डॉट कॉम पे आकर के प्लान्स को सेलेक्ट कर सकते हो।
मैं करंटली यहाँ पे सिल्वर की तरफ जा रहा हूँ क्योंकि इसके अंदर मैं यहाँ पे तीन website को होस्ट कर सकता हूँ। आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से सेलेक्ट करें। यहाँ से आपको ड्यूरेशन को सेलेक्ट करना है, व्यू मोर के ऊपर क्लिक करें। यहाँ से आपको एक Domain नेम सेलेक्ट करना है, जो भी आपको चाहिए हो। एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे टाइप किया हमारा Domain नेम और डॉट कॉम डॉट इन जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है वो आप सेलेक्ट करेंगे। चेक के ऊपर क्लिक करें। एक बार ये अवेलेबल हो जाता है तो नीचे स्क्रॉल करके कंटिन्यू पर क्लिक करें। डिटेल्स को रीड आउट करके अगेन कंटिन्यू करें, कंटिन्यू करें, अपने Domain नेम को चेक करें, होस्टिंग प्लान को चेक करें, सारा कुछ वेरीफाई करने के बाद चेकआउट के ऊपर क्लिक करें। और जिस तरीके से आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो, अपना एक अकाउंट क्रिएट करते हो, उसी तरीके से यहाँ भी आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना है। अपने बेसिक डिटेल्स प्रोवाइड करें, अपना एड्रेस, फ़ोन नंबर, एक ईमेल एड्रेस, एक पासवर्ड जनरेट करें और यहाँ से अपने ऑर्डर को कंप्लीट करें। एक बार आप इस प्रोसेस को पूरा कर लेते हो, इसके बाद आपको जाना है लॉगिन पेज के ऊपर और ऑर्डर कंप्लीशन के टाइम पे जो ईमेल एंड पासवर्ड आपने जनरेट किया था वो फिल करके सिंपली लॉगिन बटन के ऊपर क्लिक करें। जितने भी सर्विसेज आपने ऑप्ट किए होंगे आपको यहाँ पे दिख जाएगा। सिंपली सर्विसेज के ऊपर क्लिक करें और जिस भी Domain नेम के ऊपर आपको यहाँ पे काम करना है उस Domain के नाम के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। राइट हैंड साइड पे नीचे एक ऑप्शन है log in to cPanel, simply इसके ऊपर क्लिक करें तो ये हमारा cPanel यानी कि कंट्रोल पैनल है। आप यहाँ पे चेक कर सकते हो DomainRacer के web hosting servers में हमें हंड्रेड प्लस ऑप्शंस मिलते हैं चीज़ों पे डील करने के लिए, जैसे कि ईमेल्स पे डील करने के लिए बहुत सारे टूल्स हैं, जेट बैकअप के बहुत सारे टूल्स हैं, फाइल्स के बहुत सारे टूल्स हैं, एसईओ के बहुत सारे टूल्स हैं। ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के अकॉर्डिंग बहुत ही सारे टूल्स यहाँ पे दिए हुए हैं। हमें करंटली WordPress पे काम करना है तो नीचे स्क्रॉल करके आपको WordPress के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से नीचे स्क्रॉल करें, इंस्टॉल नाउ के ऊपर क्लिक करें। मेक श्योर यहाँ पे H T T P S connection selected हो। आपका करेक्ट Domain नेम जिसके ऊपर आपको WordPress को इंस्टॉल करना है उसको सेलेक्ट करें। डायरेक्टरी यहाँ पे खाली रहेगा। जो भी WordPress का लेटेस्ट वर्जन है उसको सेलेक्ट करें। यहाँ से अपना यूज़र नेम चेंज करें और पासवर्ड को चेंज करें। यूज़र नेम एंड पासवर्ड को चेंज करने के बाद मेक श्योर आप इस ईमेल एड्रेस को यहाँ से डिलीट करेंगे और अपना करेक्ट ईमेल एड्रेस यहाँ पे प्रोवाइड करें, ताकि कोई भी आपकी website के ऊपर कोई डिटेल पास करे, ऑर्डर पास करे या कॉन्टैक्ट फॉर्म को फिल करे तो वो डिटेल आपको अपने ईमेल एड्रेस के ऊपर रिसीव हो जाए। इसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है, इंस्टॉल के बटन पे क्लिक करें तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो WordPress यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। अब हमें क्या करना है, न्यू टैब के अंदर जो भी हमारा Domain नेम है सिंपली उसको ओपन करें। आपके केस में जो भी आपका Domain नेम हो उसको ओपन करोगे तो आपके website के ऊपर कुछ ऐसा लुक आएगा। इस लुक को इग्नोर करें क्योंकि ये हर साल यहाँ पे चेंज होता रहता है। बट अगर आपको पता करना हो WordPress इंस्टॉल हुआ है या नहीं हुआ है, कहीं ना कहीं आपको हेलो वर्ल्ड का पोस्ट यहाँ पे दिख जाएगा। अब आप चाहें तो पिछले टैब को यहाँ से कट कर सकते हो।
अब हमें इस website के एडमिन डैशबोर्ड को लॉगिन करना है ताकि इस website को हम अपने अकॉर्डिंग क्रिएट कर सके। इस चीज़ के लिए आपको कर लेना है अपने Domain नेम को कॉपी, न्यू टैब में आकर के अपने Domain नेम को करना है paste slash W P minus admin, आपका domain name slash W P minus admin. WordPress को इंस्टॉल करने के टाइम पे जो यूज़र नेम एंड पासवर्ड आपने जनरेट किया था वो यहाँ पे आपको प्रोवाइड करना है और सिंपली लॉगिन बटन के ऊपर क्लिक करें तो ये हमारे WordPress का डैशबोर्ड है। अब आपको क्या करना है, अपने website को एक बार रिफ्रेश करें क्योंकि अभी अभी हमने लॉगिन किया और नीचे आपको ये ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। तो ये हमारा डैशबोर्ड है। इस डैशबोर्ड के ज़रिए हम अपने website को पूरा का पूरा चेंज कर सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे अपने website के कुछ बेसिक सेटिंग को करते हैं। यहाँ से आपको जाना है सेटिंग्स में और अगर आप ऊपर देखोगे तो लिखा हुआ है my blog, my WordPress blog. मुझे इसको चेंज करना है तो ये आपको यहीं पे साइट टाइटल में मिल जाएगा। मैंने कहा ट्रैवल या फिर जो भी आपको लिखना हो, तो मैंने यहाँ पे प्रोवाइड किया टूर एंड ट्रैवल। टैगलाइन को मैं यहाँ से रिमूव कर रहा हूँ। नीचे स्क्रॉल करके सेव चेंजेस के ऊपर क्लिक करें। यहाँ से आपको जाना है परमालिंक्स के ऊपर। मेक श्योर यहाँ पे आप पोस्ट नेम को टिक लगाएं और इसको सेव करें। तो बेसिक सेटिंग हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब हमारी रिक्वायरमेंट है इसके डिज़ाइन को चेंज करना है या फिर इसके लुक को चेंज करना है और WordPress के अंदर हम इसे यहाँ पे थीम कहते हैं और इसकी फंक्शनैलिटी जो हमारा यहाँ पे बन करके आएगा वो हम यहाँ पे प्लगइन के ज़रिए करते हैं। तो थीम और प्लगइन हमें यहाँ पे डाउनलोड करना है। तो प्लगइन को डाउनलोड करने के लिए हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं WP Travel Engine plugin का, जो कि काफ़ी अच्छा प्लगइन है और इसके ज़रिए आप किसी भी तरीके की टूर एंड ट्रैवल की website को क्रिएट कर सकते हो बहुत ही ईजिली और फुली फंक्शनिंग website यहाँ पे क्रिएट किया जा सकता है। इस website का लिंक मैं आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा। हम यहाँ पे फ्री वर्जन को यूज़ करने वाले हैं। यहाँ पे इनके पास फ्री एंड पेड दोनों ऑप्शंस अवेलेबल हैं। WP Travel Engine plugin को यूज़ करने का एक मोटिव ये है कि ये हमारे काम को बहुत ज़्यादा ईजी बनाता है और बहुत ही आसानी से हम अपने website को यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। अगर हम इस प्लगइन की बात करें तो इसके ज़रिए जो website हमारा रेडी होगा ये SEO friendly होगा। इट मीन्स गूगल के ऊपर अगर आपको अपने बिजनेस को, अपने website को रैंक कराना है तो बहुत ही ईजिली इसके ज़रिए हो सकता है, क्योंकि ये पूरा का पूरा SEO friendly interface है। नीचे अगर आप चेक करोगे तो ट्राई फ्री का ऑप्शन है। जैसा कि मैंने कहा हम यहाँ पे फ्री वर्जन यूज़ करने वाले हैं। अगर आपको डेमो चेक करना हो वेबसाइट्स का तो आप यहाँ से कर सकते हो। मैं आपको यहाँ पे एक बार प्राइसिंग के पेज के ऊपर लेकर के चलता हूँ ताकि आइडिया हो जाए कि अगर हम इसका प्रीमियम वर्जन बाय करते हैं तो क्या-क्या प्राइसिंग होने वाला है।
यहाँ पे आप देखोगे जो पर्सनल प्लान स्टार्ट होता है उसके अंदर हम एक website को होस्ट कर सकते हैं और क्या-क्या फंक्शनैलिटी और फीचर मिलेगा आप यहाँ पे रीड कर सकते हो। काफ़ी सारे ऑप्शंस और फीचर्स एंड फंक्शनैलिटी यहाँ पे दिए हुए हैं। इसका जो प्राइस आपको पड़ने वाला है वो है यहाँ पे $99 पर ईयर, जो कि ठीक है। टूर एंड ट्रैवल के बिजनेस में इतना आप एक दिन के अंदर इजीली अर्न कर लेते हो, तो साल भर के लिए इतना पे करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अगर आपका कोई travel एजेंसी है और मिड रेंज का travel एजेंसी है तो उसके लिए आप ये वाला सेलेक्ट कर सकते हो। इसका आपका कॉस्ट पड़ने वाला है $199 पर ईयर और कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स एंड फंक्शनैलिटी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, जैसे कि ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो। और अगर उससे बड़े लेवल का आपका काम है, मल्टीपल एजेंसीज हैं, तो आप ये वाला सेलेक्ट कर सकते हो, क्योंकि इसके अंदर आप तीन वेबसाइट्स को क्रिएट कर पाओगे और $299 पर ईयर इसका आपको कॉस्ट पड़ेगा और इसके अंदर काफ़ी सारे फीचर्स आपको यहाँ पे दिए हुए हैं। तो हम यहाँ पे फ्री वाले को डाउनलोड करने वाले हैं। इस चीज़ के लिए आपको ट्राई फ्री के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे अपने बेसिक डिटेल्स को प्रोवाइड करें। डिटेल्स को प्रोवाइड करने के बाद डाउनलोड नाउ के बटन के ऊपर क्लिक करें। आप यहाँ पे देख सकते हो परचेज हमारा यहाँ पे कंफर्म हो चुका है। आपको सिंपली यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है। इस जगह पे आपको एक ऑप्शन मिलता है WP Travel Engine, सिंपली इसके ऊपर क्लिक करें। इन फ्यूचर अगर ये इंटरफेस चेंज होता है तो अपने ईमेल एड्रेस को चेक करें, वहाँ पे आपको डाउनलोड लिंक ज़रूर मिलेगा। आप देख सकते हो इस जगह पे ये प्रोडक्ट हमारा यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो ये डाउनलोड हो चुका है। आप इसको देख लेना ये डाउनलोड होके कहाँ गया है। मैं इसको अपने फोल्डर के अंदर स्टोर कर रहा हूँ। अब मेरी रिक्वायरमेंट है कि इस website के लुक को भी चेंज करना है। प्लगइन तो फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करता है, लुक हमारा थीम कहलाता है। आप यहाँ पे इस प्लगइन के साथ किसी भी थीम को यूज़ कर सकते हो, प्रॉपरली काम करेगा। बट ये प्लगइन ऑलरेडी एक थीम भी प्रोवाइड करता है जो कि 100% कैपेटेबल है इस प्लगइन के साथ। तो मैं यहाँ पे उसी को यूज़ करने वाला हूँ। आपको यहाँ पे जाना है थीम्स के पेज के ऊपर। इस जगह पे आप देख सकते हो फ्री का ऑप्शन है, प्रीमियम का ऑप्शन है और इस जगह पे आपको दोनों देखने को मिलेंगे। तो आपको इनमें से जो भी पसंद आए। लेट्स टेक एन एग्जांपल, मैंने यहाँ पे फ्री के ऊपर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद फ्री में हमारे पास ये दो ऑप्शंस अवेलेबल है। आपको जो अच्छा लगे उसके ऊपर क्लिक करें। मैं यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूँ। व्यू डिटेल्स के ऊपर क्लिक करें, गेट इट नाउ के ऊपर क्लिक करें, अपने बेसिक डिटेल्स को दोबारा प्रोवाइड करें, डाउनलोड नाउ के ऊपर क्लिक करें। अगेन आपको नीचे स्क्रॉल करना है, ट्रैवल बुकिंग और जो भी इसका वर्जन नंबर इन फ्यूचर होगा उसके ऊपर क्लिक करें। तो यहाँ पे हमारा थीम भी सक्सेसफुली डाउनलोड हो गया। मैं इसको भी अपने फोल्डर के अंदर लेकर के आ रहा हूँ। अब हमें यहाँ पे थीम को चेंज करना है। इस चीज़ के लिए आप आ जाओ अपने WordPress के डैशबोर्ड में। यहाँ से जाना है आपको अपीयरेंस और यहाँ पे आपको थीम्स के ऊपर क्लिक कर देना है। ऐड न्यू थीम के ऊपर क्लिक करें।
ऊपर एक ऑप्शन है अपलोड थीम, सिंपली इसके ऊपर क्लिक करें, चूज़ फाइल के ऊपर क्लिक करें और जहाँ भी आपने उसको डाउनलोड करके रखा है आप अपने थीम को सेलेक्ट करें, ओपन के ऊपर क्लिक करें और इंस्टॉल नाउ करें। तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो थीम हमारा सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया। यहाँ से आपको इसको एक्टिवेट करना है। अब अगर हम अपने website के ऊपर आकर के इसको रिफ्रेश करेंगे तो आप यहाँ पे नोटिस करोगे website का लुक यहाँ पे चेंज हो चुका है। इसको फुल्ली फंक्शनिंग बनाने के लिए हमें यहाँ पे प्लगइन को भी अपलोड करना पड़ेगा। इस चीज़ के लिए आपको जाना है यहाँ पे नीचे प्लगइन्स के सेक्शन में, add new plugin, upload plugin के ऊपर क्लिक करें, चूज़ फाइल के ऊपर क्लिक करें और यहाँ से WP Travel Engine जो प्लगइन हमने डाउनलोड किया था उसको इंस्टॉल करें। तो प्लगइन यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। सिंपली इसको एक्टिवेट करें। एक्टिवेट होने के बाद एक बार अपने website को यहाँ पे रिफ्रेश करके चेक करें तो आप देखोगे एज सच उतना कोई डिफरेंस यहाँ पे नहीं आया। ये मुझे कह रहा है कि इसके कुछ प्रोसेस हैं जिसे हमें कंप्लीट करना है। मैंने कहा ठीक है, लेट्स गेट स्टार्टेड। यहाँ से आपको करेंसी वगैरह को सेलेक्ट करना है, जो भी आपके कंट्री की करेंसी है। मैंने यहाँ पे इंडियन रूपी प्रोवाइड किया। आपका जो भी करेंसी हो आप वो प्रोवाइड करोगे। मेक श्योर यहाँ पे सारे डिटेल्स प्रॉपर रखें, क्योंकि आप अपने बिजनेस को सच में कर रहे हो और आपको अपना अमाउंट जो है वो बैंक में चाहिए है। लेकिन मेरे केस में ये नॉर्मल सा ट्यूटोरियल है तो मैं इसको यहाँ पे स्किप कर सकता हूँ, लेकिन आप प्रॉपर डिटेल्स प्रोवाइड करोगे। अपना ईमेल एड्रेस वगैरह प्रोवाइड करके आपको यहाँ पे इसको कंटिन्यू कर लेना है। पेज सेटिंग, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चेकआउट के अंदर मेक श्योर आप चेकआउट को क्लिक करके रखें। टर्म्स एंड कंडीशन में टर्म्स एंड कंडीशंस, वैसे तो बाय डिफ़ॉल्ट सारे पेजेस अपने आप सेलेक्टेड होंगे, बट फिर भी आप इसको एक बार चेक करें। सिंपली इसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करें। पेमेंट गेटवे का एक ऑप्शन आएगा, आपको यहाँ पे बोलना है बुक नाउ पे लेटर। पेपाल के ज़रिए पेमेंट कराना है तो पेपाल का ईमेल एड्रेस प्रोवाइड करें और इसको अपने अकॉर्डिंग सक्सेस करें। नीचे स्क्रॉल करके इसको आपको यहाँ से कंटिन्यू कर देना है। आप देख सकते हो सारे के सारे स्टेप हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिए हैं। तो आप देख सकते हो योर साइट इज रेडी. नीचे स्क्रॉल करके क्लिक हेयर के ऊपर क्लिक करें तो ये हमें बेसिकली एक ट्रिप क्रिएट करने के लिए कह रहा है। कुछ ऑप्शंस दिए हैं इसने हमें, इसके बारे में बाद में डिस्कस कर लेंगे। राइट नाउ आप यहाँ पे क्लिक करके अपने WordPress के डैशबोर्ड के ऊपर आ जाओ। अब यहाँ पे अपने website को हम रिफ्रेश कर सकते हैं तो इसका लुक थोड़ा सा और चेंज हुआ। डोंट वरी, इसको प्रॉपरली हम वैसा बना लेंगे जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग के डेमो में चेक कराया था। डैशबोर्ड में आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा बिगिन इंस्टॉलिंग प्लगइन्स, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, या फिर आप यहाँ से जाओगे अपीयरेंस में और यहाँ से आपको जाना है थीम्स पे। जो भी आपने थीम इंस्टॉल किया है ऑब्वियसली वो आपको एक्टिव के अंदर यहाँ पे दिखाई देगा।
नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है इंस्टॉल प्लगइन्स, सिंपली इसके ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दो प्लगइन्स मिलेंगे, आपको सिंपली इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल होने के बाद रिटर्न के ऊपर क्लिक करें और जो नीचे वाला प्लगइन है हमारा travel booking tool kit, simply इसको भी इंस्टॉल करें। ये बेसिकली हमारा रिकमेंडेड प्लगइन्स था। हम आते हैं अपने डैशबोर्ड के ऊपर। अगर आपको यहाँ पे और भी ये कुछ बोले बिगिन इंस्टॉलेशन ये वो, तो उसको आपको कर लेना है। इसके बाद अपने Website को एक बार और आपको यहाँ पे रिफ्रेश करना है। यहाँ पे आप नीचे नोटिस करोगे कुछ ये एरिया जुड़ गया और थोड़ा सा चेंजेस हुआ, ज़्यादा कोई खास फर्क नहीं पड़ा क्योंकि प्लगइन फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करते हैं और चेंजेस के लिए लुक के लिए थीम होता है। राइट नाउ अगर आप यहाँ पे देखोगे ना तो ये पूरा का पूरा एरिया खाली पड़ा हुआ है। हमें यहाँ पे होम पेज, कॉन्टैक्टस पेज, अलग-अलग पेजेस की रिक्वायरमेंट है। तो इस चीज़ के लिए आप यहाँ से आ जाओगे पेजेस। पेजेस में आने के बाद आपको जाना है ऑल पेजेस के ऊपर और यहाँ पे ये जो हमने WP Travel Engine install किया है ना, उसके कारण आप देखोगे बहुत सारे पेजेस ऑलरेडी यहाँ पे बने हुए हैं। इस थीम ने, इस प्लगइन ने ऑलरेडी ये काम हमारा यहाँ पे कर दिया है। तो ये तो वो पेजेस हैं जो इस प्लगइन ने, इस थीम ने हमें ऑटोमेटिकली बना के दिया। कुछ हमें भी रिक्वायरमेंट है तो आप ऊपर आ जाओगे या फिर यहीं से ऐड न्यू पे क्लिक करोगे। ऐड न्यू पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले तो हम यहाँ पे होम पेज को बना लेते हैं। यहाँ पे आपको टाइप करना है होम। होम प्रोवाइड करने के बाद आपको इसको पब्लिश कर देना है। अगेन पब्लिश करें तो ये हमारा नीचे व्यू पेज का एक ऑप्शन आ रहा है, हमारा होम पेज यहाँ पे बन चुका है। बाय डिफ़ॉल्ट ये खाली होगा या फिर बाय डिफ़ॉल्ट जो थीम्स के सेटिंग्स हैं वो लेकर के आएगा। ये होम पेज बना है लेकिन सेट नहीं हुआ। अगर मैं आपको इसी के ऊपर रिफ्रेश करके दिखाऊँ ना जो हमने पहले ओपन किया था, तो एज सच आपको कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। तो कुछ सेटिंग्स हमें यहाँ पे करना है। आप आ जाओ अपने डैशबोर्ड पे, यहाँ से आपको जाना है नीचे सेटिंग्स। सेटिंग्स के अंदर एक ऑप्शन है हमारे पास परमालिंक्स, सिंपली इसके ऊपर क्लिक करें। मेक श्योर यहाँ पे पोस्ट नेम सेलेक्टेड हो और इसको सेव करें। तो अब जैसा कि मैंने आपको बताया, होम पेज बना देने से मेन पेज आपका होम पेज नहीं बन जाता, हमें उसको सेट करना पड़ता है। इस चीज़ के लिए सेटिंग्स के अंदर एक ऑप्शन है रीडिंग्स, सिंपली रीडिंग्स के ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद योर होम पेज डिस्प्लेज, भाई आपका होम पेज क्या डिस्प्ले करेगा, बाय डिफ़ॉल्ट होता है योर लेटेस्ट पोस्ट, जो भी आप ब्लॉग में ऐड करोगे होम पेज का डिज़ाइन उसके अकॉर्डिंग बार बार चेंज होता रहेगा। ऐसा मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता। तो मैं कहूँगा एक स्टैटिक पेज दिखाना है। कौन सा पेज दिखाना है, होम पेज पे कौन सा पेज दिखाना चाहोगे, तो यहाँ से मैंने इसको प्रोवाइड किया होम, ये हम ही ने क्रिएट किया है। तो मैंने कहा होम पेज पे स्टैटिक पेज रहेगा, कौन सा पेज, होम नाम से जो हमने क्रिएट किया है वो वाला। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करके आपको सिंपली इसको सेव कर देना है। अब इसके बाद आप आ जाओगे अपने Website पे और इसको एक बार रिफ्रेश करोगे। जैसे ही आप इसको रिफ्रेश करोगे, इस थीम के कारण, इस प्लगइन के कारण, ये इसकी खास बात है, आप नोटिस करोगे कि सारा कंटेंट हमारा यहाँ पे लोड हो रहा है और आप देखोगे एज इट इज़ जो मैंने आपको डेमो में चेक कराया था ना, वही पूरा का पूरा लुक, वो इंटरफेस यहाँ पे बन करके तैयार हो गया। नीचे स्क्रॉल करके मैं आपको दिखाता हूँ पूरा का पूरा Travel Engine यहाँ पे प्रॉपर तरीके से रेडी हो चुका है, इंक्लूडिंग बजट। ऑब्वियसली इसको अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज करना पड़ेगा और इन पैकेजेस को भी अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे प्रोवाइड करना पड़ेगा। लेकिन आपने देखा सिर्फ एक सेटिंग करने से सारा का सारा कंटेंट यहाँ पे बन करके तैयार हो चुका है और बहुत ही ईजिली हमने इसको कर लिया। एक चीज़ आप नोटिस करोगे, लास्ट में एक लेटेस्ट आर्टिकल यानी कि ब्लॉग पोस्ट है हेलो वर्ल्ड नाम से। अब ये ख़राब दिख रहा है तो मैं यहाँ पे आता हूँ। यहाँ पे आने के बाद आपको जाना है पोस्ट, ऑल पोस्ट, यहीं पे कहीं हेलो वर्ल्ड होगा, इसके ऊपर क्लिक करें और मूव टू ट्रैश यानी कि रिसाइकल बिन में आप इसको भेज दोगे। इनडायरेक्टली बोले तो ये डिलीट हो गया, ठीक है। यहाँ पे आकर के इसको रिफ्रेश करेंगे तो बेसिकली वो यहाँ से डिलीट हो जाना चाहिए। देखोगे लेटेस्ट आर्टिकल के नीचे यहाँ पे कुछ भी नहीं है, वो हमने यहाँ पे डिलीट कर दिया। अभी भी अगर मैं आपको ये साइट दिखाऊँ ना तो ये इनकम्प्लीट है। अगर यूज़र किसी के भी ऊपर यहाँ पे क्लिक करता है ना तो कुछ नहीं हो रहा, उल्टा ऊपर एक हैश लग गया, यानी कि इसी पेज के ऊपर रुक गया। कोई भी पैकेज डिस्प्ले नहीं हो रहे, कहीं भी ये रीडायरेक्ट नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा, इसी पेज के ऊपर रुका हुआ है। तो हमें इसको यहाँ पे फंक्शनिंग बनाना पड़ेगा। सबसे पहले हम यहाँ पे मेन्यू बार को क्रिएट करेंगे। राइट नाउ अगर आप देखोगे तो राइट हैंड साइड पे एक ऑप्शन है click here to add menu, आप इसके ऊपर क्लिक कर सकते हो, बट इसको हम इजीली कर सकते हैं अपने डैशबोर्ड से। आप आ जाओगे अपने डैशबोर्ड में, यहाँ से जाना है आपको अपीयरेंस, और अपीयरेंस के अंदर एक ऑप्शन है मेन्यू, सिंपली इसके ऊपर क्लिक करें। यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। जो भी यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे है वो राइट हैंड साइड पे इन लोगों ने रखा हुआ है ऑलरेडी। आपको रिक्वायरमेंट हो तो आप इसे छोड़ सकते हो, ना रिक्वायरमेंट हो तो आप क्या करोगे, बारी बारी हर एक के ऊपर क्लिक करें और रिमूव करें। एज सच हमें इनकी रिक्वायरमेंट नहीं है, तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, होम, एक्टिविटीज़ और डेस्टिनेशन, इन तीनों को छोड़ करके बाकी सबको फ़िलहाल के लिए मैं यहाँ पे रिमूव कर रहा हूँ। और आप यहाँ पे कैसे ऐड करोगे, कैसे रिमूव करोगे, वो भी मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा। इसके बाद आपको सिंपली क्रिएट मेन्यू के ऊपर क्लिक करना है। अब बहुत सारे लोग ये सोचेंगे कि मेन्यू के ऊपर क्लिक किया तो शायद यहाँ पे रिफ्रेश करने पे वो आ जाएगा, बट ऐसा नहीं है। नीचे अगर आप स्क्रॉल करोगे तो एक ऑप्शन है, भाई ये जो आपने मेन्यू बनाया है उसको कहीं दिखाना है क्या, डिस्प्ले लोकेशन क्या है, क्या वो प्राइमरी है यानी कि मेन मेन्यू है। मैंने कहा बिल्कुल, उसको प्राइमरी मेन्यू पर दिखाना है, तो इसके ऊपर टिक लगाए और सेव करें। अब अगर यहाँ पे आकर के आप रिफ्रेश करोगे तो आप देखोगे होम, एक्टिविटीज़, डेस्टिनेशन, ये तीनों पेज यहाँ पे लिस्ट हो चुके हैं और मेन्यू बार कुछ हद तक यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अगर आपको यहाँ पे और कोई पेज दिखाना हो तो आप क्या करोगे, यहाँ पे व्यू ऑल के ऊपर क्लिक करें, ठीक है। मैं मोस्ट रिसेंट पे ही हूँ, शायद यहीं पे मिल जाए। आप देखोगे ट्रिप टाइप है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे ऐड मेन्यू करेंगे तो आप देखोगे ये मेन्यू में ऐड हो चुका है। इसके बाद यहाँ पे व्यू ऑल पे क्लिक करें और ट्रिप्स का पेज आपको यहाँ पे ढूंढना है, क्योंकि हमने ट्रिप टाइप बना लिया। अब ट्रिप का पेज यहाँ पे होना चाहिए। आप देख सकते हो ट्रिप सर्च रिजल्ट नाम से है, डायरेक्ट ट्रिप नाम से कोई नहीं है, तो हमें उसको खुद से क्रिएट करना पड़ेगा। तो वो हम कर लेंगे। फिलहाल के लिए आप इसको सेव करोगे और अपने वेब पेज को एक बार रिफ्रेश करोगे तो ट्रिप टाइप्स भी यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। अगर मैं आपको यहाँ पे ट्रिप टाइप के पेज को ओपन करके दिखाऊं तो ये ओपन होगा, लेकिन ये खाली पड़ा हुआ है। क्यों? क्योंकि कुछ कंटेंट ही अवेलेबल नहीं है, कोई ट्रिप ही हमने क्रिएट नहीं किया, ना ही उसको टाइप्स के अंदर यहाँ पे प्रोवाइड किया हुआ है। तो वो भी हमें खुद से यहाँ पे बताना पड़ेगा। अब आप एक चीज़ नोटिस करोगे यहाँ पे कि हमारे website के ऊपर कोई लोगो नहीं है। राइट नाउ बस लिखा हुआ है टूर एंड ट्रैवल, जो भी हमने यहाँ लिखा था वही एज इट इज़ यहाँ लिखा हुआ है। बट ऑब्वियसली बिजनेस का लोगो भी हो सकता है। अगर आपको टेक्स्ट चाहिए है तो आप टेक्स्ट लिखो। मेरी रिक्वायरमेंट है कि यहाँ पे लोगो रखना है। इस चीज़ के लिए सबसे पहले तो आप अपने website को एक बार रिफ्रेश कर लें। रिफ्रेश करने के बाद आपको ऊपर एक ऑप्शन मिलता है कस्टमाइज। सिंपली इसको न्यू टैब में ओपन करें। कस्टमाइज़र ओपन होने के बाद हमें इस लोगो को यहाँ से चेंज करना है। तो यहाँ से आपको क्या करना है, साइट आइडेंटिटी के ऊपर क्लिक करें। आप देखोगे साइट टाइटल कि भाई साइट का टाइटल दिखाना है, दैट्स वाई वो यहाँ पे दिख रहा है। इस जगह पे लोगो को ऐड करने का ऑप्शन भी है और साइट आइकन का भी है। साइट आइकन फेविकन होता है बेसिकली। यहाँ पे आप देखोगे तो WordPress का लोगो है। मैं चाहता हूँ मेरा लोगो यहाँ पे दिखाई दे, तो इस चीज़ के लिए नीचे सेलेक्ट साइट आइकन इसके ऊपर क्लिक करें। सेलेक्ट करके अपने कंप्यूटर से उस फाइल को पिक कर सकते हो, या फिर आप अपने लोगो को ड्रैग करोगे और उसे यहाँ पे ला करके ड्रॉप करोगे। ऑब्वियसली आपका जो लोगो होगा वो प्रॉपर बनाया होगा, अपने प्रोफेशनल तरीके से, कलर कॉम्बिनेशन आपका अच्छा होगा। राइट नाउ मेरा शिप जो है वो ब्लू कलर का है, मेरा थीम ब्लू कलर का है, तो वो दिखने में अच्छा नहीं लगेगा। बट आपके केस में आपका लोगो प्रॉपर होना चाहिए। जितना भी एरिया आपको दिखाना है उतना एरिया सेलेक्ट करें, क्योंकि फेविकन के ऊपर साइट टाइटल के ऊपर स्क्वायर इमेज होता है। और उसके बाद सिंपली क्रॉप के ऊपर क्लिक करें। Website को एक बार पब्लिश करें। यहाँ पे आकर के उसको रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हो WordPress का लोगो यहाँ से हट गया और हमारा लोगो यहाँ पे आ चुका है। तो अब हम यहाँ पे इस जगह पे लोगो को लगाते हैं। यहाँ पे सेलेक्ट लोगो के ऊपर क्लिक करें, अपलोड फाइल के ऊपर क्लिक करें और जो भी आपका लोगो है उसको यहाँ पे अपलोड करें। फिलहाल के लिए मैंने इसको ड्रैग एंड ड्रॉप किया। सेलेक्ट के ऊपर क्लिक करें। क्रॉप करना है तो कर सकते हो, नहीं करना है तो स्किप क्रॉप करें। तो हमारा लोगो यहाँ पे अप्लाई हो चुका है। अब आपको सिंपली इसको पब्लिश कर देना है। मैंने आपको बताया था कि इस जगह पे क्योंकि बैकग्राउंड में ब्लू है, ये भी हमने ब्लू रखा हुआ है, डेट्स वाई देखने में थोड़ा सा अजीब लगेगा, बट आपके केस में आपका लोगो प्रॉपर होगा तो ये दिखने में काफ़ी अच्छा लगेगा। तो लोगो हमारा यहाँ पे अप्लाई हो चुका है। नीचे अगर स्क्रॉल करेंगे तो कुछ डेस्टिनेशंस हैं।
यहाँ पे आप देखोगे तो डेस्टिनेशंस हैं, एक्टिविटीज़ हैं और ये चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। लेकिन इस जगह पे ना एक्चुअली कोई कंटेंट नहीं आ रहा मेरे पास, ना तो डेस्टिनेशन है, ना एक्टिविटी है, ना ड्यूरेशन है, ना बजट है। तो उस कंटेंट को और उन ऑप्शंस को यहाँ पे दिखाना भी है, तो इस चीज़ को हम आगे चल के यहाँ पे बना लेंगे। नीचे आप आकर के देखोगे ना, अब आप यहाँ पे नोटिस करोगे जो हमारा पॉपुलर पैकेज का सेक्शन है ना, ये पैकेज ऑलरेडी लिस्टेड है जो कि इस थीम ने हमें प्रोवाइड की है। हो सकता है आपकी इसकी रिक्वायरमेंट ना हो तो आप इसको डिलीट कर सकते हो। बट जो यहाँ पे नोटिस करने वाला बात है वो ये है कि अगर मैं किसी के ऊपर भी क्लिक करता हूँ तो आप देखना स्लैश के बाद यहाँ पे हैश लग जाएगा, जो कि आप देख सकते हो। इसका मतलब ये है कि इसके कोई डिटेल्स नहीं है और ये इसी पेज के ऊपर रहेगा, चाहे आप किसी भी पैकेज के ऊपर क्लिक कर लो। तो इसके डिटेल्स को हमें यहाँ पे प्रोवाइड करना है ताकि क्लिक करने के बाद इस पर्टिकुलर टूर पैकेज के डिटेल्स जो हैं वो यूज़र देख सके। ये करना बहुत ही ज़्यादा ईजी है और ऑटोमेटिक तरीका है ये। अभी यहाँ पे कुछ भी डिस्प्ले इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि इसके रिगार्डिंग कोई भी पोस्ट हमने लिखा नहीं है। थीम ने, प्लगइन ने एक डिज़ाइन प्रोवाइड कर दिया है, उसी को हम यूज़ कर रहे हैं। तो इसके डिटेल्स को प्रोवाइड करना, इसके पोस्ट को लिखना काफ़ी ज़्यादा आसान है। इसके लिए आप आ जाओ अपना domain name slash W P minus admin, यानी कि हमारा WordPress का डैशबोर्ड। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है इस जगह पे ट्रिप्स। ऑल ट्रिप का एक ऑप्शन है, उसमें जाकर के जो ट्रिप आपको रखना है वो रखें, बाकी सब आप डिलीट कर सकते हो। नीचे एक डेस्टिनेशन का भी ऑप्शन है, वो डेस्टिनेशन को पहले हम क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ डेस्टिनेशन के ऊपर क्लिक करें। अब ये डेस्टिनेशन क्या चीज़ है, राइट नाउ अगर आप अपने पेज पे आओगे ना, website पे, ऊपर मेन्यू बार में एक पेज बना हुआ है डेस्टिनेशन। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो अभी ये खाली है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये ब्लैंक है। तो यहाँ कोई डेस्टिनेशन तो होना चाहिए ना, वही हम यहाँ पे क्रिएट कर रहे हैं। अब डेस्टिनेशन में बनाना क्या है, पहले तो आप आ जाओगे अपने website पे, जो भी आपने डेस्टिनेशन दिखाना है कि आप कहाँ कहाँ के पैकेजेस प्रोवाइड करते हो वो आप इंक्लूड कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे अजीबो-गरीब कुछ नाम लिखा हुआ है, ये है कोई टेम्पल है, इसके नाम को आप एडिट भी कर सकते हो। तो आप अपने हिसाब से बनाओगे, मैं सिर्फ आपको एक एग्जाम्पल प्रोवाइड कर रहा हूँ। लेट्स टेक एन एग्जाम्पल. मैंने यहाँ पे कहा इसको ताज महल कि भाई मेरा जो ये एरिया है ना, जो डेस्टिनेशन है वो है ताजमहल। स्लग के अंदर भी आपको सेम रख देना है, तो मैं इसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। इसके नीचे हमें चाहिए एक डिस्क्रिप्शन। अब डिस्क्रिप्शन कहाँ पे आएगा, जब इसके ऊपर क्लिक करेगा तो ऑब्वियसली इसका एक डिस्क्रिप्शन होना चाहिए। क्लिक करने के बाद वो डिस्क्रिप्शन हमें यहाँ पे प्रोवाइड करना है। आप ताजमहल के बारे में नेट से उठा लेना, मैंने एक डमी टेक्स्ट उठा रखा है तो मैं इसको कर लेता हूँ कॉपी और यहाँ पे आकर के मैंने उसको मल्टीपल टाइम्स सेपरेट करके पेस्ट कर दिया। नीचे एक ऑप्शन है हमारे पास ऐड इमेज, सिंपली इसके ऊपर क्लिक करें, अपलोड फाइल पे क्लिक करें।
और जो भी आपके इमेजेस हैं उसको यहाँ से ड्रैग करें और अपने Website के ऊपर ला करके ड्रॉप करें। इमेजेस अपलोड होने के बाद जो भी इमेज आपको दिखाना है उस पर क्लिक करें, चूज़ इमेज के ऊपर क्लिक करें, जो भी आपका फोटोग्राफ है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। नीचे आपको ऐड न्यू डेस्टिनेशन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ऊपर स्क्रॉल करोगे आपका डेस्टिनेशन, उसका डिस्क्रिप्शन, उसका नाम, स्लग और जो भी उसका थंबनेल इमेज है वो आप इस जगह पे देख सकते हो। इसी तरीके से जितने भी डेस्टिनेशंस यहाँ पे है ना, जो भी आपके टूर पैकेज है, एक मैंने ताजमहल का एग्जांपल दिया, यहाँ पे माउंटेन व्यू है, कोलकाता है, कुछ भी है, जितने भी आपने बना रखे हैं ना, वो सेम डेस्टिनेशंस आपको यहाँ पे हर एक प्रोडक्ट के लिए, हर एक पैकेज के लिए यहाँ पे क्रिएट करना है। एक बार आप इसको क्रिएट कर लेते हो ना, तो ये हमारा एक पेज है। मैं एक बार आके यहाँ पे इसको रिफ्रेश कर देता हूँ और डेस्टिनेशन को भी एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। राइट नाउ अगर आप हमारे Website पे आओगे ना, तो ये क्रिएट करने के बाद भी ना तो डेस्टिनेशन कुछ आया, ना ही इसके ऊपर क्लिक करने पे कुछ हो रहा है। तो ये ट्रिप हमारा ऐड नहीं हुआ, यानी कि एक पोस्ट, एक डेस्टिनेशन इसके साथ अभी लिंक नहीं है। इस चीज़ के लिए आप क्या करोगे, आपको आ जाना है यहाँ पे ऑल ट्रिप्स के ऊपर। यहाँ पे आप देखोगे कोई भी ट्रिप यहाँ पे एडेड ही नहीं है। आप ट्रिप को ये समझ के रखो कोई भी पोस्ट यहाँ पे एडेड नहीं है। ऊपर आपके सामने एक ऑप्शन है ऐड न्यू ट्रिप, सिंपली इसके ऊपर क्लिक करें। अब आपके सामने ट्रिप ऐड करने का एक इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अच्छा, तो मैंने एक डमी साइट यहाँ पे ओपन कर लिया, W P travel engine demo dot com slash travel booking. यहाँ पे ऑलरेडी लिस्टेड है, आप देख सकते हो इस जगह पे पॉपुलर पैकेजेस के अंदर है। पहले हमारे पास एक होटल है, अलग-अलग ऑप्शंस है और इसके ऊपर क्लिक करने पे इसके डिटेल्स जो है ना वो ओपन हो रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, इसी के टाइटल को एज इट इज़ कर लेते हैं, यहाँ से कॉपी और अपने साइट के ऊपर आकर के कर दिया मैंने उसको पेस्ट। इसका एक डिस्क्रिप्शन भी है, तो ये एज इट इज़ डिस्क्रिप्शन मैंने यहाँ से किया कॉपी, जो आपका टूर पैकेज है, या तो आप उसके बारे में खुद लिखोगे या फिर गूगल से उसके बारे में डिटेल्स आप कॉपी करोगे और इस जगह पे पेस्ट करोगे। बहुत आसान है, किसी भी चीज़ को बोल्ड करना है सेलेक्ट करो, बोल्ड कर लो, इटैलिक करना है इटैलिक कर लो, अपने हिसाब से आप इसको कर सकते हो, काफ़ी ज़्यादा ईजी है। यहाँ पे अगर हम डेमो साइट पे चेक करें, इसके नीचे आपको कुछ ऑप्शंस मिलता है, लाइक ओवरव्यू है, ये है, कॉस्ट है, फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है, अलग-अलग चीज़ें यहाँ पे दी हुई है। ये भी हम इसी प्लगइन की हेल्प से, इसी थीम के हेल्प से यहाँ से उन चीज़ों को कर सकते हैं। ठीक है, अब एक इमेज भी यहाँ पे लगा हुआ है। इमेज को लगाना काफ़ी आसान है, ये कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। इमेज को लगाने के लिए आप ऊपर स्क्रॉल करो और यहाँ पे इसको एंटर मार के सेपरेट कर लो। इस जगह पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक करें, इमेज के ऊपर क्लिक करें, अपलोड या फिर मीडिया लाइब्रेरी जो आपको सही लगे। आई थिंक हमारे केस में ऑलरेडी वो मीडिया लाइब्रेरी में अवेलेबल है।
इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको इसको सेलेक्ट करना है। जो भी आपका इमेज है कुछ सेकंड्स के अंदर यहाँ पे लोड हो जाएगा। आप देख सकते हो इसको यहाँ पे। इमेज को आप रिसाइज कर सकते हो, इसके ऊपर क्लिक करके इसके बाउंडिंग बॉक्स है, इसको अपने अकॉर्डिंग आप ड्रैग करके एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ से आपको ट्रिप पे क्लिक करना है और नीचे स्क्रॉल करें। स्क्रॉल करने के बाद आपके सामने डेस्टिनेशंस हैं। ताजमहल जो हमने क्रिएट किया था वो है, मैंने कहा हाँ ये ताजमहल ही है। और भी डेस्टिनेशन आपको बनाने पड़ेंगे, लाइक नेपाल, न्यू दिल्ली, ये वो जितने भी आपने बनाए होंगे वो आपको यहाँ पे दिखेगा। अगर नहीं है तो ऐड न्यू पे क्लिक करके यहाँ से भी आप एक डेस्टिनेशन बना सकते हो। बहुत ईजी है इसको करना। राइट now अगर मैं आपको अपने website के ऊपर आकर के डेस्टिनेशन के पेज को एक बार और रिफ्रेश करके दिखाऊं तो स्टिल कुछ नहीं आ रहा, क्योंकि डेस्टिनेशन के अंदर हमने कुछ किया ही नहीं है। अब मैं यहाँ पे इसको पब्लिश कर रहा हूँ। अगेन पब्लिश के ऊपर क्लिक करें और यहाँ पे आकर के इसको एक बार रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हो डेस्टिनेशन के अंदर ताजमहल एक ट्रिप है, आप यहाँ पे उसको देख सकते हो। व्यू का भी एक ऑप्शन आ गया हमारे सामने। अगर मैं इसके व्यू बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ तो ताजमहल उसका जो भी डिटेल हमने प्रोवाइड किया था डमी सा, वो आ गया है। अदर रिलेटेड ट्रिप्स जो हैं वो यहाँ पे दिखेंगे जैसे जैसे आप उसको क्रिएट करोगे, और ये हमारा बन चुका है। अच्छा, जब आप नीचे स्क्रॉल करोगे ना तो ये अदर ट्रिप में ना इसका इमेज नहीं आ रहा, जो भी ताजमहल या जो भी आपको यहाँ पे दिख रहा है इसका इमेज यहाँ पे मिसिंग है। लेकिन हमारे केस में हमने ये इमेज तो यहाँ प्रोवाइड किया है, फिर भी अगर आपका इमेज शो ना हो तो नीचे स्क्रॉल करें और इस ऑप्शन पे आ जाए, W P travel engine trip setting. आपको इस जगह पे आना है। अगर मैं आपको website के ऊपर आकर के ये जो है ना इसका डिटेल हम देख सकते हैं। व्यू डिटेल के ऊपर जब हम क्लिक करेंगे ना तो आप देखोगे इस जगह पे ये खाली है, लेकिन उसके नीचे वो सेम इमेज आ रहा है और डिटेल्स भी आ रहे हैं, एक इंक्वायरी फॉर्म है, सारा कुछ आ रहा है। ये चीज़ ऊपर होना चाहिए था, तो हमने किया है एक मिस्टेक। मिस्टेक ये किया है कि ये जो हमारा पेज है ना, ये जो हमने इमेज प्रोवाइड किया है वो इस जगह पे नहीं होगा, तो आपको इसको यहाँ से डिलीट करना है। ये हो जाने के बाद आप आ जाओगे नीचे। ट्रिप का ड्यूरेशन पूछ रहा है, मैंने कहा दस दिन का है। डेज, मंथ, वीक, ईयर जो भी है यहाँ से सेलेक्ट करें। नीचे आके मैंने कहा सिक्स नाइट्स फाइव डेज का ये ट्रिप है। नीचे एक ऑप्शन और है, set minimum and maximum age. मैंने कहा कम से कम वो दस साल का तो होना ही चाहिए, और मैक्सिमम लोकेशन के हिसाब से सिक्सटी ईयर्स ठीक है, माउंटेन वगैरह है तो उसके हिसाब से एटीन कर लेना, और फोर्टी फोर्टी फाइव तक आप यहाँ पे छोड़ सकते हो। कितने लोग आ सकते हैं मिनिमम मैक्सिमम वो आप खुद से यहाँ पे टाइप करके बता सकते हो। Set minimum and maximum participants, चलिए इसको भी सेट कर लेते हैं। कम से कम कितने लोग होना चाहिए तो आप ये ट्रिप करोगे। मैं कहा चार लोग तो होने ही चाहिए। मैक्सिमम कितने, मैं कहा टेन की कैपेसिटी है, जो भी हमारा वैन है या फिर जिस भी फ्लाइट से या फिर आप कार से जिसके थ्रू ट्रैवल कराओगे वो, तो वो आपको प्रोवाइड करना है। इसके बाद आपको सिंपली इसको सेव कर देना है। इसके बाद ये आपको बाय डिफ़ॉल्ट सेकंड पेज पे ले आया। पहले हम जनरल पे थे, अब ये प्राइसिंग पे ले आया।
अब आप एक काम करोगे, इसको एक बार यहाँ से अपडेट करोगे और प्राइसिंग पे आपको यहाँ पे रहना है। अब प्राइसिंग वगैरह क्या है उसको हम डेमो साइट पे चेक करते हैं। इस जगह पे आप देख सकते हो एक प्राइस लिखा हुआ है, ये इसका प्राइसिंग है। नीचे कुछ फैक्ट्स हैं, कुछ डिटेल्स हैं, एज ग्रुप क्या है, ग्रुप साइज़ क्या है, बाकी सारे जो डिटेल्स हैं ना ये हम यहाँ पे बनाएंगे। उससे पहले हमें एक प्राइसिंग यहाँ पे मेंशन करना है। इसके लिए आपको ऐड न्यू पैकेज के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे पैकेज का एक नेम पूछेगा, कुछ भी नाम आप यहाँ पे प्रोवाइड कर दो। मैंने कहा लेट्स टेक एन एग्जाम्पल, यहाँ पे मैंने इसका नाम प्रोवाइड किया अडल्ट। एडिट प्राइसिंग के ऊपर क्लिक करें। अगर कोई बड़ा आदमी घूमेगा तो कितने पैसे लेंगे हम उससे, तो ये आपको प्रोवाइड करना है। प्राइस कितना है, मैंने कहा पाँच हज़ार रुपये लगेंगे। अब ये पाँच हज़ार पूरा का पूरा ट्रिप का है या पर्सन का है या पूरे ग्रुप का है? मैंने कहा पर्सन, पर पर्सन इतने पैसे मैं लूँगा। क्या अभी कोई सेल चल रहा है, क्या कोई डिस्काउंट हम प्रोवाइड कर रहे हैं? मैंने कहा बिल्कुल। तो प्राइस है पाँच हज़ार, लेकिन डिस्काउंट है इसलिए सिर्फ दो हज़ार रुपये लगेंगे। कितने पैसेंजर्स या कितने पैकेज हम ये प्रोवाइड कर सकते हैं? अब जाहिर सी बात है टूर एंड ट्रैवल का काम कर रहे हो तो गाड़ियाँ आपके पास लिमिटेड होंगी, सभी को तो नहीं घुमा सकते ना एक ही बार में। मैंने कहा कि स्टार्टिंग में कम से कम एक होगा तो भी चलेगा, मैक्सिमम हम दस अफोर्ड कर सकते हैं, यानी कि टेन वैन्स हमारे पास अवेलेबल है, कुछ इस तरीके का। चाइल्ड के लिए आप चाइल्ड पे क्लिक करोगे और जैसे हमने एडल्ट के लिए क्रिएट किया है आप यहाँ क्रिएट कर सकते हो। मैंने कहा इनका जो प्राइस है वो है हमारा तीन हज़ार और यहाँ पे पर पर्सन है, सेल लगा हुआ है और ये हम प्रोवाइड कर रहे हैं यहाँ पे पंद्रह सौ में। ये आप अपने हिसाब से कर सकते हो। ये भी सेम रख लेते हैं, एक से लेकर के इसको कर देता हूँ मैं पाँच, बाकी अपने हिसाब से आप यहाँ पे कर सकते हो। इसके बाद आपको सिंपली इसको सेव एंड क्लोज के ऊपर क्लिक कर देना है। तो ये पैकेज हमारा यहाँ पे सेव हो गया। अब हम आएंगे अपने Website के ऊपर, जो भी हमने क्रिएट किया था। राइट नाउ कुछ ऐसा है और अब हम इसको अगर व्यू करेंगे ना तो राइट हैंड साइड पे आप एक चीज़ नोटिस करना, अब हमारे पास एक ऑप्शन है सिक्सटी परसेंट ऑफ है, पाँच हज़ार से स्टार्ट होता है और जो चिल्ड्रन है उसका इतने से स्टार्ट होता है, लेकिन सेल चल रहा है इसलिए सिर्फ दो हज़ार और चिल्ड्रन में पंद्रह सौ। चेक अवेलेबिलिटी, और ये ऑप्शन जो है ना प्राइसिंग वाला, ये प्रॉपरली यहाँ पे खुद ही बन के तैयार हो गया, जो भी हमने डिटेल्स प्रोवाइड किया उसके अकॉर्डिंग। ऊपर आप देख सकते हो ट्वेल्व डेज, टेन डेज, ये अलग-अलग ऑप्शंस हैं हमारे पास। अभी अगर हम यहाँ पे डेमो साइट पे यहाँ पे चेक अवेलेबिलिटी पे क्लिक करेंगे तो एक कैलेंडर खुलता है। हम यहाँ से डिटेल्स को सेलेक्ट कर सकते हैं और कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर यहाँ से हम कुछ बढ़ाते हैं, कम ज़्यादा करते हैं एडल्ट्स वगैरह, तो यहाँ पे एक प्राइस कैलकुलेट होता है। यही चीज़ हमारे Website के ऊपर भी ऑलरेडी बना हुआ है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। मैंने कहा इतने से लेकर के भाई इतने दिन का ट्रिप रहेगा, इतने एडल्ट्स रहेंगे, इतने चिल्ड्रन रहेंगे, तो ये खुद ही कैलकुलेट करेगा। तो इसका यहाँ पे कोई इशू नहीं है और ये प्रॉपरली यहाँ पे खुद से काम करता है। ठीक है, अब ये चेकआउट के पेज के ऊपर ले आया, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे, बट आपने देखा इसकी फंक्शनैलिटी यहाँ पे सही है। इसके बाद अगर आपको और भी पैकेज ऐड करना हो आप यहाँ से कर सकते हो। फिलहाल के लिए मैं इसको अपडेट कर रहा हूँ।
इसके बाद हम जाएंगे यहाँ पे एक्स्ट्रा सर्विस के ऊपर। बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे, गेट एक्स्ट्रा सर्विस के ऊपर क्लिक करते हैं। अगर आपको एडिशनल फीचर्स चाहिए हैं तो वो आप यहाँ से बाय कर सकते हो अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। बहुत सारे फीचर्स यहाँ पे दिए हुए हैं, आप उसको देख सकते हो। अब अगर मैं आपको यहाँ पे डेमो साइट पे चेक कराऊँ ना नीचे, तो आप देखोगे एक ओवरव्यू है, लेकिन जो हमने डेस्टिनेशन क्रिएट किया उसमें नीचे ऐसा कुछ भी नहीं है। ये ख़त्म होते ही डायरेक्ट हमारा फॉर्म आ गया, लेकिन इस केस में पहले ओवरव्यू है, उसके बाद एक फॉर्म है। तो अगर आपको ये डिटेल दिखाना हो तो ये भी आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। ओवरव्यू के लिए आपको सिंपली यहाँ ओवरव्यू पे क्लिक करना है। क्या टाइटल देना है इस सेक्शन का आप देख सकते हो। ओवरव्यू का टाइटल ऑब्वियसली ओवरव्यू ही देना है हमें, तो यहाँ पे आपको उसका टाइटल प्रोवाइड कर देना है ओवरव्यू। और डमी साइट के ऊपर से ही ये जो डिस्क्रिप्शन है मैंने इसको एज इट इज़ यहाँ से कर लिया कॉपी, और यहाँ पे ट्रिप डिस्क्रिप्शन के अंदर आकर के उसको आपको सिंपली पेस्ट कर देना है। बहुत ही ईजी है इसको करना, मैंने यहाँ पे उसको कर दिया पेस्ट। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो एक ऑप्शन है ट्रिप हाईलाइट्स। क्या हाईलाइट्स है आपके इस ट्रिप के वो आप यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हो। तो ये एज इट इज़ आपको करना है यहाँ से कॉपी, यहाँ आके कर देना है उसको पेस्ट, और नीचे आपको इसके हाईलाइट्स बताने हैं। इनडायरेक्टली कोई स्पेशल पॉइंट्स हैं, कुछ डिस्कस करना चाहते हो वो आप यहाँ पे बता सकते हो। यहाँ पे आपको हाईलाइट्स प्रोवाइड करने हैं। एग्जाम्पल के लिए मैंने कुछ कॉपी कर रखा है कि भाई खाना इसी में इंक्लूडेड है, तो मैंने इस जगह पे आकर के उसको पेस्ट कर दिया। यहाँ पे आकर के आपको ये करना है और एंटर प्रेस करें। इसके बाद आप और भी कर सकते हो, जैसे कि मैं आ गया ओवरव्यू पे और नीचे स्क्रॉल करते हैं, अगेन ऐड किया, और दूसरा जो भी आपका हाईलाइट्स है ना ट्रिप के बारे में वो आप यहाँ पे कॉपी कर सकते हो। तो मैंने इसको कॉपी किया और इस जगह पे उसको पेस्ट किया। हो जाने के बाद आपको सिंपली इसको सेव करना है और यहाँ से इसको अपडेट करना है। अब अगर अपने website के ऊपर आकर के इसको रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे ओवरव्यू का एक सेक्शन बन गया, नीचे ओवरव्यू आ गया, ट्रिप हाईलाइट्स में क्या है, फ्री फूड है, फूड इंक्लूडेड है, फाइव लोकेशंस कवर्ड किए हैं। तो जो भी आप बताओगे आपके ट्रिप के बारे में प्रॉपरली यहाँ पे हाईलाइट्स, जितने भी हाईलाइट्स आप बताओगे यहाँ पे वो लिस्ट हो जाएगा। अब आप यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करोगे कि ये आ गया इटिनरी पे, ठीक है। राइट नाउ यहाँ पे website के ऊपर देखेंगे तो ये एरिया हमारा क्रिएट हो गया। इसी के साथ साथ यहाँ पे इटिनरी का ऑप्शन एक आ चुका है। इस वाले पेज को जो डेमो पेज है मैंने कट किया था, तो अभी मैंने यहाँ पे कोई और पेज ओपन कर लिया है। आप जो कर रहे थे वो एज इट इज़ फॉलो करो। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एरिया के हिसाब से यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट इटिनरी के डिटेल्स मेंशन्ड है, हम भी मेंशन कर सकते हैं। यहाँ पे हम क्या करेंगे ना, इसे कर लेंगे यहाँ से कॉपी और आ जाएंगे अपने website के ऊपर।
यहाँ पे आप देखोगे इटिनरी में लिखा हुआ है डे वन। आप इसको ना शेड्यूल समझ लो बेसिकली कि भाई इस दिन पे कहाँ जाएंगे, सेकेंड डे पे कहाँ जाएंगे, थर्ड डे पे कहाँ जाएंगे, वो यहाँ पे मेंशन्ड है। कंटेंट में मैंने कर दिया उसको पेस्ट और आई थिंक ये हमारा टाइटल था तो इसको यहाँ से मैं कर रहा हूँ कट। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये हमें टाइटल दिखाना है, फर्स्ट डे हम कहाँ पे जाएंगे और ये उसके डिटेल्स हैं। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे आकर के टाइटल में टाइटल को मेंशन कर दिया। नीचे अगर आप स्क्रॉल करोगे तो एक और ऑप्शन है ऐड इटिनरी, सिंपली इसके ऊपर क्लिक करें। डेमो से मैं एक और एरिया पिक कर लेता हूँ यहाँ पे, तो मैंने कर लिया इस वाले को यहाँ से कॉपी, यहाँ पे आकर के उसके टाइटल को किया पेस्ट। आपका भी कुछ ना कुछ कंटेंट होगा ही, उसे आपको यहाँ पे लिख देना है। इस जगह पे आकर के मैंने कर दिया इसको पेस्ट। ऐसे ही मैंने आपको दो करके दिखाया, आपको जितने की रिक्वायरमेंट हो वो आप ऐड करोगे। नीचे स्क्रॉल करके सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करें। अपने Website के ऊपर आकर के इसको एक बार रिफ्रेश करेंगे तो आप इस जगह पे नोटिस करोगे, मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो ये फर्स्ट पॉइंट आ चुका है, सेकंड पॉइंट आ चुका है। जितने की आपको रिक्वायरमेंट हो आप यहाँ पे सारा का सारा शेड्यूल, टाइम टेबल प्रॉपर तरीके से मेंशन कर सकते हो। अब अगर आप यहाँ पे डेमो साइट के ऊपर नोटिस करोगे ना तो ऊपर एक और ऑप्शन है कॉस्ट। कॉस्ट में लिखा हुआ है क्या इंक्लूडेड है, क्या इंक्लूडेड नहीं है, फूड मिलेगा नहीं मिलेगा, ट्रांसपोर्टेशन कहाँ से कहाँ तक है, ये आप देख सकते हो। जो चीज़ें नहीं मिलेंगी वो ये है। तो हमारे ट्रिप के हिसाब से भी या फिर जो भी आप टूर एंड ट्रैवल की Website बना रहे हो वो भी अपने प्लान में जो पैसे उन्होंने लिए हैं, जो पैकेज लिए हैं, कुछ चीज़ों को अलाउ कर रहे हैं कि हम यही प्रोवाइड करेंगे, कुछ चीज़ें जाहिर सी बात है वो नहीं करेंगे। तो बेटर है कि उन चीज़ों को यहाँ पे मेंशन किया जाए। यहाँ पे मेंशन है फूड मिलेगा नहीं मिलेगा, ये जो दो हज़ार रुपये जितना ही मैंने ऊपर लिखा है, इस पैसों में क्या-क्या डिटेल्स मिलने वाले हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे सबसे पहले काम कर रहा हूँ, इस टाइटल को हम करेंगे कॉपी, अपने Website के ऊपर आकर के इंक्लूड्स एंड एक्सक्लूड्स, यहाँ पे आपको बेसिकली टाइटल प्रोवाइड करना है, क्या-क्या इंक्लूड करता है वो डिटेल आपको यहाँ पे प्रोवाइड करना है। तो मैंने कहा टाइटल मुझे क्या दिखाना है, मैंने कहा यही क्या इंक्लूड करता है। ठीक है, अब जो भी डिटेल्स है ना आप यहाँ से कर लोगे कॉपी। ऑब्वियसली जो आपका ट्रिप का होगा वो आप खुद ही यहाँ पे टाइप करोगे। मेरे पास मटेरियल अवेलेबल है इसलिए मैं यहाँ पे कॉपी कर रहा हूँ और नीचे आकर के उसके डिस्क्रिप्शन को कर दिया मैंने पेस्ट। सिमिलरली क्या क्या एक्सक्लूड कर रहे हैं वो मैंने यहाँ से किया टाइटल को कॉपी, नीचे आकर के एक्सक्लूड में है मैंने यहाँ पे एक टाइटल प्रोवाइड किया और यहाँ से सारा एक्सक्लूडेड वाला कंटेंट कॉपी करेंगे, इस जगह पे आकर के पेस्ट करेंगे। इसके बाद आपको सिंपली नीचे स्क्रॉल करके सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। अब ये अपने आप जंप कर जाएगा ट्रिप इन्फो की तरफ। आपका जब मन करे आप किसी के ऊपर भी क्लिक कर सकते हो और प्रॉपर तरीके से वापस एडिट कर सकते हो।
एक बार यहाँ पे अपने website के ऊपर आकर के इसको रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे कॉस्ट का सेक्शन यहाँ पे इंक्लूड हो गया और जो भी हमने कॉपी पेस्ट करके लिखा था वो चीज़ यहाँ पे बन करके तैयार हो चुका है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। अब हम यहाँ पे बात करते हैं किस तरीके से इस ट्रिप इन्फो को क्रिएट किया जाए। डेमो साइट के ऊपर अगर आप राइट हैंड साइड पे चेक करोगे ना, तो यहाँ पे आपको डिटेल्स मिलता है, ट्रिप फैक्ट्स, यही बेसिकली आपका ट्रिप इन्फो है और हमें इसी को क्रिएट करना है। हम इसी को यहाँ से कॉपी कर लेंगे और जो भी आपके ट्रिप का इन्फॉर्मेशन होगा वो आप अपने हिसाब से चेंज करके लिख सकते हो। मैंने यहाँ से कर लिया इस टाइटल को कॉपी, यहाँ पे आकर के ऊपर आकर के ट्रिप इन्फो के अंदर आपको इसका एक टाइटल प्रोवाइड करना है और मैं आपको इसको सेव एंड कंटिन्यू करके चेक करा देता हूँ। जैसे ही हम यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे, राइट नाउ यहाँ पे कुछ नहीं है राइट हैंड साइड पे, तो यहाँ पे अभी हमें देखने को नहीं मिला। चलिए ये हम आगे जाके क्रिएट करेंगे। फिलहाल ये हमें लेकर के आ गया है गैलरी के ऊपर। एक ऑप्शन है यहाँ पे एनेबल इमेज गैलरी, मैंने कहा इमेज गैलरी दिखा दो। ऐड न्यू इमेज का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। खुद से अपलोड करना हो तो यहाँ से कर लो, या फिर मीडिया लाइब्रेरी के अंदर से आपको जो भी इमेज दिखते हैं उनके ऊपर टिक लगा लेंगे और कंट्रोल के साथ आपको क्लिक करना है ताकि इस मल्टीपल फाइल्स यहाँ पे सेलेक्ट हो एंड सिंपली आपको ऐड इमेजेस के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे नीचे आना है, सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करें, यहाँ से इसको अपडेट करें। अपडेट होने के बाद अपने website के ऊपर आ जाएंगे और यहाँ पे इसको रिफ्रेश करेंगे। राइट नाउ यहाँ पे इमेज का प्रीव्यू नहीं था, अब यहाँ पे इमेज का प्रीव्यू आ चुका है। अगर आपने एक से ज़्यादा इमेज सेलेक्ट किया होगा तो ये स्लाइडर बन के आएगा और अगर आपने सिर्फ एक इमेज को सेलेक्ट किया होगा तो वो नॉर्मल इमेज आएगा। तो ये जो इमेज था ना, इस प्रॉब्लम को भी हमने यहाँ पे प्रॉपर तरीके से सॉल्व कर लिया है। यहाँ पे अब अगर आप नोटिस करोगे तो एक मैप का ऑप्शन आया, यानी कि हम मैप भी लगा सकते हैं। देख लेते हैं यहाँ पे हमारे पास मैप अवेलेबल है क्या कि नहीं है। नीचे आप देखोगे तो यहाँ पे मुझे करंटली मैप नहीं दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, हम किसी और डेस्टिनेशन के ऊपर जा कर के चेक कर लेते हैं। चलिए एग्जाम्पल के लिए मैंने इसके ऊपर क्लिक किया और इसमें नीचे स्क्रॉल करके देखते हैं क्या इसमें मैप अवेलेबल है कि नहीं है। अगर अवेलेबल ना भी हो ना तो भी आप अपने हिसाब से यहाँ पे मैप को लगा सकते हो। आपको जाना है मैप के ऑप्शन पे, यहाँ पे आपको अपना टाइटल प्रोवाइड करना है कि मैप का टाइटल क्या रहेगा। यहाँ पे आप देखोगे ये कौन सा प्लेस था, मैंने ऐसे ही रैंडमली कुछ भी प्रोवाइड कर दिया था, आई थिंक वो ताजमहल था। जो भी हो, यहाँ पे टाइटल से मैटर नहीं करता है, मैंने आपको डेमो कंटेंट बताया है। मैप लगाने के लिए आप जाओगे गूगल मैप्स के ऊपर, साइट का लिंक है मैप्स डॉट गूगल डॉट कॉम और यहाँ पे आपको सर्च करना है जो भी आपका प्लेस है, जो भी लोकेशन है वो यहाँ पे सर्च कर लो। यहाँ पे आपको शेयर का बटन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक करें, एम्बेड अ मैप के ऊपर क्लिक करें और ये पूरा एरिया है, कॉपी HTML करें अब आप इसको यहाँ से कट कर सकते हो। यहाँ पे आपको आकर के मैप इमेज है, मैप का आई फ्रेम कोड है, यहाँ पे आई फ्रेम कोड के अंदर उसको पेस्ट करेंगे, नीचे स्क्रॉल करके सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। जैसे ही हम अपने website के ऊपर आकर के इसको एक बार रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे इस जगह पे नीचे आपको एक मैप देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। अगर मैं नीचे स्क्रॉल करूँ, पहले तो हम आते हैं मैप के ऊपर वापस, नीचे आप देखोगे एक कोड मिला हुआ है, ट्रिप कोड। हमें इसको यहाँ से कर लेना है कॉपी। कॉपी करने के बाद इस मैप को पूरे के पूरे वेब पेज में कहाँ डिस्प्ले करना है, इस इमेज के जस्ट बात करना है, कुछ पैराग्राफ के बात करना है, ओवरव्यू के बात करना है, कहाँ करना है, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट हो। तो मैं ऊपर आ गया, मैंने कहा ये पैराग्राफ जो लास्ट वाला ख़त्म हो रहा है ना, उससे पहले तो इस जगह पे आपको उसके कोड को पेस्ट कर देना है। नीचे आएंगे, I think यहाँ से अपडेट करने से काम हो जाएगा। अपने website के ऊपर आकर के इसको एक बार रिफ्रेश करेंगे। मैं आपको यहाँ पे चेक करा देता हूँ, आप देख सकते हो इस जगह पे हमारा मैप विजिबल हो चुका है। ऊपर हमारे पास ताजमहल की फ़ोटो या जो भी लगाया था वो, और इस जगह पे हमारा यहाँ पे मैप आ चुका है। आप इसको सैटेलाइट व्यू कर सकते हो, जो आपका मन करे वो आप यहाँ पे कर सकते हो। अब एक चीज़ आप यहाँ पे नीचे भी नोटिस करोगे ना, तो कॉस्ट के बगल में भी मैप का ऑप्शन यहाँ पे जुड़ चुका है। यहाँ से भी आपके मैप को देखा जा सकता है। और ये एज इट इज़ इंटरफेस यहाँ भी बना हुआ था। मैप का ऑप्शन जिसमें पोस्ट में लगा होगा यहाँ पे देखने को मिलेगा। एफ ए क्यू का एक ऑप्शन है, वो भी आप खुद से यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। तो हम यहाँ पे देखते हैं कैसे हम एफ ए क्यू यानी कि फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन ये सेक्शन कैसे बनाएंगे। इसके लिए आप कर लो इस टाइटल को कॉपी, एफ ए क्यू के सेक्शन पे आ जाएंगे। पहले तो मैं ऊपर वाले को एक बार सेव कर देता हूँ, I think वो सेव नहीं हुआ है, तो इसको मैंने यहाँ पे सेव किया। एफ ए क्यू में आप इसका टाइटल प्रोवाइड कर दो, ऐड के ऊपर क्लिक करो, आपका क्वेश्चन क्या है, जो भी आपका ट्रिप से रिलेटेड क्वेश्चन है ना, वो आप यहाँ पे टाइप करोगे। तो मैं यहीं से कर लेता हूँ कॉपी और इस जगह पे आकर के मैंने कर दिया उसको पेस्ट। उसका आंसर क्या है, उस क्वेश्चन का डिस्क्रिप्शन क्या है, वो आपको कर लेना है कॉपी और यहाँ पे आकर के कर दिया मैंने उसको पेस्ट। ये हो गया पहला। एक और ऐड के ऊपर क्लिक किया मैंने। जितने भी आपको यहाँ पे क्वेश्चन रखने हैं आप प्रॉपर अपने हिसाब से दिखा सकते हो। तो यहाँ से किया मैंने उसको टाइटल को कॉपी, यहाँ पे कर देंगे पेस्ट और इसके आंसर को भी हम यहाँ से कॉपी पेस्ट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे किया कॉपी एंड पेस्ट। ये हो जाने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। Website के ऊपर आकर के एक बार रिफ्रेश करेंगे, आपके सामने एफ ए क्यू का ऑप्शन है और ये प्रॉपर तरीके से आप देख रहे हो क्वेश्चन एंड आंसर का सेक्शन यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। जितने भी आपकी रिक्वायरमेंट है आप यहाँ पे उतने एफ ए क्यू के क्वेश्चंस रख सकते हो। तो ये हमारा बनके तैयार है, बट जो ट्रिप फैक्ट मैंने क्रिएट किया था ना राइट हैंड साइड पे, आई थिंक ये वाला एरिया वो नहीं दिख रहा। तो एक बार यहाँ पे आकर के ट्रिप इन्फो आई थिंक यही था। तो इसमें हमें ग्लोबल ट्रिप जो है वो फाउंड नहीं है, इसके सेटिंग को हमें जाके चेंज करना पड़ेगा। इसे ऐड करने के लिए आप यहाँ पे क्लिक करो और अपने डैशबोर्ड पे वापस आ जाओगे, जो कि है आपका domain name slash W P minus admin. यहाँ से आपको वापस अपने ट्रिप वाले ऑप्शन पे जाना है, ऑल ट्रिप पे। यहाँ से आप इसको एडिट के ऊपर क्लिक करोगे और एक डेस्टिनेशन सेलेक्ट करोगे। राइट हैंड साइड पे आप क्या करोगे, देखो यहाँ पे हमारे पास ऑप्शंस हैं एक्टिविटीज़, डेस्टिनेशन, ट्रिप टाइप। हम चाहेंगे कि डेस्टिनेशन के अंदर वो देखने को मिले, तो राइट हैंड साइड पे आप यहाँ पे ऐड न्यू डेस्टिनेशन, जो भी आपके प्लेस का नाम है वो बनाओ और उसके ऊपर टिक लगा दोगे। इसी के जस्ट नीचे एक एक्टिविटीज़ का ऑप्शन है, इसके ऊपर भी क्लिक करें, ऐड एक्टिविटी के ऊपर क्लिक करें। जो चीज़ ऊपर लिखी है वही एज इट इज़ यहाँ भी लिख सकते हो, कुछ चेंज करना हो तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो मैंने सेम चीज़ यहाँ पे ऐड किया और एंटर प्रेस करें। अलग-अलग चीज़ें यहाँ पे आप प्रोवाइड कर सकते हो। नीचे एक और ऑप्शन है ट्रिप टाइप, इसके ऊपर क्लिक करें, ऐड न्यू ट्रिप टाइप के ऊपर क्लिक करें। लेट्स टेक एन एग्जांपल, मैंने यहाँ पे आगरा प्रोवाइड किया और एंटर किया। ऊपर अपडेट के ऊपर क्लिक करेंगे। अपडेट होने के बाद हम आ जाएंगे अपने Website पे, डायरेक्ट आएंगे उसके मेन पेज के ऊपर। मेन पेज पे आके आपको इतना तो पता ही है कि आप यहाँ पे प्रॉपर तरीके से ये बन चुका है, लेकिन जाहिर सी बात है क्लिक करने पे ये अभी भी काम यहाँ पे नहीं कर रहा है। तो जो हमने यहाँ पे ट्रिप क्रिएट किया था वो बेसिकली हमें मिलेगा डेस्टिनेशन के अंदर, क्योंकि डेस्टिनेशन के अंदर ताजमहल नाम से हमने क्रिएट किया हुआ है। जैसे ही इसके व्यू ऑल बटन के ऊपर हम क्लिक करते हैं, इसके डिटेल्स आते हैं हमारे पास और प्रॉपर तरीके से कितना डिस्काउंट है, क्या है, वो सारा कुछ यहाँ पे आ रहा है। प्राइस एंड ऑल भी आप देख सकते हो, पूरा डिटेल यहाँ पे मेंशन्ड है। अब आपको इसी स्टेप्स को फॉलो करके और भी ट्रिप को यहाँ पे ऐड करना है, मल्टीपल डेस्टिनेशंस दिखाने हैं और एक्टिविटीज़ को भी ऐड करना है। राइट नाउ अगर मैं एक्टिविटी के पेज पे जाऊँ ना, तो एक्टिविटी के अंदर भी ताजमहल देखने को मिलेगा, क्योंकि मैंने एक्टिविटी के अंदर ताजमहल नाम से राइट हैंड साइड से सेलेक्ट करके उसको बनाया था। तो आप यहाँ पे मल्टीपल ट्रिप्स को क्रिएट करोगे, डेस्टिनेशंस प्रोवाइड करोगे और एक्टिविटीज़ प्रोवाइड करोगे, ताकि हमारा डिज़ाइन यहाँ पे इंप्रूव हो और मल्टीपल ट्रिप्स यहाँ पे देखने को मिले। राइट नाउ आप नोटिस करोगे एक्टिविटीज़ में ट्रिप तो आ गया, बट इसकी कैटेगरी भी आपको क्रिएट करनी पड़ेगी। अगर मैं आपको डेस्टिनेशन के पेज के ऊपर दिखाऊँ ना, तो व्यू ऑल का एक ऑप्शन आता है, यानी कि और भी ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल हैं, बट यहाँ पे कैटेगरी का ऑप्शन नहीं है। तो ये हम कैसे क्रिएट करेंगे एक्टिविटीज़ के अंदर? इसके लिए आप आ जाओगे अपने डैशबोर्ड में वापस। यहाँ से आपको जाना है एक्टिविटीज़, नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपके सामने ताजमहल, जो भी एक्टिविटी आपने बनाया होगा वो दिखेगा।
क्योंकि मैंने इसका कोई इमेज प्रोवाइड नहीं किया था इसलिए नहीं दिख रहा है। तो यहाँ पे आप एडिट के ऊपर क्लिक करोगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे तो इस जगह पे इमेज का एक ऑप्शन होता है जनरली। आप देखोगे ऐड इमेज, सिंपली इसके ऊपर क्लिक करें, जो भी आपका इमेज है वो चूज़ करें और नीचे स्क्रॉल करके अपडेट के ऊपर क्लिक करें। यहाँ पे आकर के इसको एक बार रिफ्रेश करते हैं तो आप देखोगे एक्टिविटीज़ के अंदर यहाँ पे प्रॉपर तरीके से उसका इमेज विजिबल है। अब ये चीज़ यहाँ पे एक्टिविटी में लिस्ट तो हो गया, लेकिन एक्टिविटी के अंदर भी हमें डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज क्रिएट करने हैं। जैसे कि मैंने आपको डेस्टिनेशन बताया, ट्रिप टाइप्स बताए, ऐसे ही एक्टिविटी के भी अपने कैटेगरीज होंगे। तो इस चीज़ के लिए आप आ जाओगे डैशबोर्ड पे, यहाँ से आपको जाना है ट्रिप्स, एक्टिविटीज़, और अभी-अभी हमने ताजमहल के डिटेल्स को एडिट किया था। ऐसे ही हम यहाँ पे मल्टीपल एक्टिविटीज़ को ऐड करेंगे। एग्जाम्पल के लिए मैं आता हूँ यहाँ पे इस website के ऊपर और इसके एक्टिविटी पेज के ऊपर आकर के अगर हम देखें तो हॉट एयर बलून नेम से एक है। ऑब्वियसली आप अपने हिसाब से भी अलग-अलग नाम यहाँ पे रख सकते हो, बट मैं उसी को कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ। तो मैंने यहाँ से उस नाम को किया कॉपी और स्लग के अंदर भी मैंने उसको कर दिया पेस्ट। या फिर एक काम करते हैं, स्लग वो ऑटोमेटिक जनरेट कर लेगा, तो इसको यहाँ से मैं इरेज कर रहा हूँ। नीचे आकर के अगर आपको कोई डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड करना है तो कर सकते हो, या फिर सिंपली ऐड इमेज के ऊपर क्लिक करें एंड जो भी इमेज आपको इस पर्टिकुलर चीज़ के लिए दिखाना है वो आप कर सकते हो। तो मैंने इसको सेलेक्ट किया और यहाँ से सिंपली आपको ऐड न्यू एक्टिविटी के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐड करोगे यहाँ पे आपके सामने एक और एक्टिविटी आपको देखने को मिलेगा। अपने website के एक्टिविटी पेज के ऊपर आप यहाँ पे रिफ्रेश करोगे तो यहाँ पे दो एक्टिविटी होने चाहिए, बट वो नहीं दिख रहा। रीज़न इज़ हमें उसको ऐड करना पड़ेगा, जो कि मैं आपको आगे चल के बताऊंगा। इसी तरीके से आपको और भी क्रिएट करना है। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे लेट्स टेक एन एग्जाम्पल, हम ये वाला कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। आपको सारे के सारे यहाँ पे क्रिएट करने हैं ताकि आपका डिज़ाइन जो है वो देखने में अच्छा लगे। इसका भी इमेज प्रोवाइड करेंगे, चूज़ इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे एंड ऐड न्यू एक्टिविटी के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये एक्टिविटी भी यहाँ पे हमारे सामने क्रिएट हो गया। देखिए ये बेसिकली हमारे कैटेगरीज हैं। आपको इसको क्रिएट इसलिए करना है ताकि आप इसके अकॉर्डिंग ट्रिप्स बना सको, पोस्ट बना सको, क्योंकि जब हम मेन पेज के ऊपर ट्रिप्स के ऊपर क्लिक करते हैं तो कुछ नहीं होता, राइट। तो हमें इसको यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। तीन मैंने यहाँ पे क्रिएट कर लिया है। ये जो आप देख पा रहे हो ये बेसिकली हमारा फर्स्ट ट्रिप था जिसको मैंने डेस्टिनेशन के अंदर दिया था, और ये उसका कैटेगरी है। तो कैटेगरी क्रिएट हो गया, लेकिन ट्रिप तो एक ही है, तो हमें उसको भी क्रिएट करना है। तो यहाँ से आप जाओगे ऑल ट्रिप्स के ऊपर, जो हमने ताजमहल का क्रिएट किया था आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, या जो भी हमने क्रिएट किया था आप देख सकते हो। यहीं पे एक ऑप्शन है क्लोन। क्लोन का मतलब होता है इसका एक और डुप्लीकेट हूबहू क्रिएट करना। तो मैंने कहा भाई क्लोन कर दे। क्लोन करने के बाद इसका टाइटल चेंज करना है। आई थिंक हमने प्रोवाइड किया था हॉट एयर बलून, तो मैं ये कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से और जो भी आपको देना हो नाम आप वो एज इट इज़ रख सकते हो। मैं इसको यहाँ पे कर रहा हूँ फाइव डेज़ का प्लान है, आप चाहो तो कंट्री का नाम यहाँ पे दे दो, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो मैंने यहाँ पे हॉट एयर बलून प्रोवाइड कर दिया। डिटेल्स को आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंज करोगे। नीचे स्क्रॉल करेंगे और ये जो डिटेल्स हैं आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेना, जितना भी आपको सही लगता है। तो ऊपर हमने फाइव दे रखा है तो मैं भी यहाँ पे इसको फाइव डेज़ कर देता हूँ। और इसको यहाँ पे लेट्स मेक इट ड्यूरेशन हो गया हमारा फाइव, नाइट्स में कर देते हैं इसको वन और इसको मार देता हूँ मैं यहाँ पे फोर। ठीक है, राइट हैंड साइड पे ट्रिप के सेक्शन में आपको आ जाना है और यहाँ पे एक ऑप्शन है एक्टिविटीज़, और इसी के नीचे या आसपास हमारे पास डेस्टिनेशन भी है, आप देख सकते हो डेस्टिनेशंस का एक ऑप्शन है। ऐड न्यू डेस्टिनेशन के ऊपर मैंने यहाँ पे क्लिक किया। लेट्स टेक एन एग्जांपल, ये जो एरिया है वो भूटान में है, तो मैंने यहाँ पे भूटान नाम से एरिया यहाँ पे क्रिएट किया। ठीक है, डेस्टिनेशन। इसके नीचे हमारे पास ऑप्शन है एक्टिविटी। मैंने कहा ये हॉट एयर बलून है, ट्रिप टाइप यहाँ पे क्या रहने वाला है तो वो भी मैंने प्रोवाइड कर दिया। Let's make it hot air balloon, आप अपने हिसाब से इसको रख सकते हो। इसके बाद आपको सिंपली इसको पब्लिश करना है। अगेन पब्लिश के ऊपर क्लिक करें और इसको यहाँ से हम व्यू करेंगे ताकि देख सके कि इसका लुक यहाँ पे कैसा आ रहा है। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का है। इसका प्राइस वगैरह मैंने कोई चेंज किया नहीं था, फोटो भी चेंज नहीं किया था, आप उसको कर लोगे, मैंने आपको बता दिया था। तो आप देखोगे ये बन चुका है। इसके मैप को, सारी चीज़ों को आप एडिट कर सकते हो। फिलहाल के लिए आप यहाँ पे टाइटल देखोगे और ये हमारा एक फ़ोटोग्राफ है जो कि हम यहाँ पे देख पा रहे हैं। चलिए एक काम करते हैं, फ़ोटो को भी चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ से आते हैं गैलरी में, वरना ताजमहल को देख करके आप यहाँ पे कंफ्यूज हो जाओगे। और आई थिंक यहाँ से हम इसको डिलीट कर सकते हैं। यहाँ से आपको ऐड न्यू इमेज के ऊपर क्लिक करना है और मीडिया लाइब्रेरी में इमेजेस यहाँ पे प्रेजेंट है। मैंने कहा इस जगह पे ये वाला फ़ोटो मुझे दिखाना है। ऐड के ऊपर क्लिक किया तो ये मल्टीपल आ गया, बट मैं एक्चुअली चाह रहा था कि इसको मैं डिलीट करूँ और चलो इसको पहले डिसेबल करते हैं। आई थिंक नीचे ही इसका बटन है डिलीट का, तो हम इसको यहाँ से डिलीट करेंगे और एक ही इमेज मैंने यहाँ पे प्रोवाइड किया। अब इसके बाद यहाँ पे आ जाते हैं हम लोग, अपडेट के ऊपर क्लिक करेंगे, website के ऊपर आकर के इसको रिफ्रेश करेंगे तो कोई भी स्लाइडर यहाँ पे नहीं रहेगा, आप इसको स्लाइड नहीं कर सकते। और अगर स्लाइड होगा भी तो सिर्फ और सिर्फ एक ही इमेज यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब आते हैं हम लोग यहाँ पे अपने एक्टिविटीज़ के पेज के ऊपर। राइट नाउ यहाँ पे ताजमहल है, हमें इसको रीलोड करना है। तो हॉट एयर बलून नाम से भी ट्रिप यहाँ पे ऐड हो चुका है। अगर हम यहाँ पे इसके व्यू ऑल के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आप इस डिज़ाइन को इग्नोर करें। जैसे ही आप मल्टीपल चीज़ें क्रिएट करोगे इसका डिज़ाइन एज इट इज़ सही हो जाएगा। अभी एक ही एक्टिविटी है इसलिए छोटा दिख रहा है। जैसे ही तीन क्रिएट करोगे, चार क्रिएट करोगे, ये प्रॉपर आपको विजिबल हो जाएगा। इसके अंदर की डिटेल को देखेंगे तो ये आपको प्रॉपर देखने को मिल रहा है। इसी स्टेप को फॉलो करके आपको यहाँ पे मल्टीपल डेस्टिनेशंस क्रिएट करने हैं, एक्टिविटीज़ क्रिएट करने हैं। ये कहाँ से करोगे? आप आ जाओगे अपने डैशबोर्ड पे और यहाँ से आपको डेस्टिनेशन को क्रिएट करना है, एक्टिविटी को क्रिएट करना है और इवन आपको ट्रिप टाइप भी क्रिएट करना है। जिस तरीके से मैंने एक्टिविटी क्रिएट करके दिखाया, उसी तरीके से आप यहाँ पे टाइप्स को भी क्रिएट करोगे, ताकि सारे के सारे ऑप्शंस आपके यहाँ पे खुल जाए और क्रिएट हो जाए। आपको यहाँ पे सारी चीज़ें प्रॉपर तरीके से क्रिएट करके रख लेना है। इसके बाद आप क्या करोगे, ऑल ट्रिप्स के सेक्शन में आ जाओगे। मैं यहाँ पे आता हूँ, इसको भी मैंने एक बार क्लोन कर लिया। हमने एक और कुछ क्रिएट किया था, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है वो है हमारा ये लास्ट वाला स्कूबा डाइविंग। चलिए इसको कॉपी कर लेते हैं, जो भी हो आप अपने हिसाब से करोगे। और इसका टाइटल जो है मैंने यहाँ पे चेंज कर दिया, तो इस जगह पे आकर के मैं उसको पेस्ट कर रहा हूँ। मेक श्योर आप यहाँ पे एक्टिविटीज़, डेस्टिनेशन, ट्रिप टाइप सभी को क्रिएट करके रखें। इसके नीचे आ जाओगे, सारी चीज़ों को एडिट करोगे, गैलरी में आकर के जो भी इमेज आपको रखना है वो आप यहाँ पे दिखाओगे, बाकी सारी चीज़ों को यहाँ से डिलीट करोगे। तो इमेजेस भी मैंने यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया है और सिंपली हमें इसको यहाँ से पब्लिश कर देना है। इसके बाद आपको राइट हैंड साइड पे आना है। यहाँ पे आप देखोगे भाई ये कौन सा डेस्टिनेशन है, तो ये हमने बनाया था स्कूबा डाइविंग। तो मैंने कहा न्यू क्रिएट करना है, क्या नाम होगा उसका, एक नाम प्रेस करके एंटर दो और इसके ऊपर टिक लगा दो। नीचे आते हैं, ये एक्टिविटी क्या है, मैंने कहा चलो यहाँ पे कुछ और नेम दिया जाए, तो मैंने इसको नाम दे दिया यहाँ पे इंडिया, कि इसका जो लोकेशन है वो है इंडिया। ठीक है, यहाँ पे आओगे तो हमारे पास है टाइप, ट्रिप का टाइप जो है वो भी मैं यहाँ पे इंडिया रख रहा हूँ, आप अपने हिसाब से रखोगे जो भी आपको दिखाना है। इसके बाद यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, एक बार इसको पब्लिश करेंगे, अगेन पब्लिश करेंगे। यहाँ पे आकर के इसको रिफ्रेश करेंगे तो आप नोटिस करोगे राइट नाउ वो यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। आप समझ चुके हो कि इसको भी हमें यहाँ पे लेकर के आना पड़ेगा। यहाँ पे आपको स्कूबा डाइविंग के ऊपर टिक लगाना है और इसको यहाँ पे एक बार रिफ्रेश करें तो आप देखोगे थर्ड वाला भी हमारा यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। और इसी तरीके से आप मल्टीपल चीज़ें यहाँ पे क्रिएट करोगे। सिमिलरली अगर हम यहाँ पे डेस्टिनेशन के अंदर जा कर के देखें तो यहाँ भी तीन चार जितने भी आपने क्रिएट किए हैं वो आ चुके हैं। इमेज क्यों नहीं दिख रहा है आप ऑलरेडी जानते हो, आपको डेस्टिनेशन के पेज पे जाना है डैशबोर्ड से, वहाँ पे उसको एडिट करके उसके फीचर्ड इमेज को यहाँ पे सेट कर लेना है। ट्रिप टाइप में जा कर के देखें तो अभी अभी हमने इंडिया क्रिएट किया था तो इंडिया नाम से भी आपको देखने को मिलेगा, लेकिन इसके इमेजेस देखने को नहीं मिल रहे हैं। इमेजेस के लिए आपको क्या करना है, अगेन वही काम, डैशबोर्ड पे आ जाओगे और यहाँ से आपको जाना है ट्रिप टाइप के ऊपर। ट्रिप टाइप में आने के बाद जिसको भी आपको एडिट करना है, अभी अभी इंडिया बनाया था, ये बेसिकली स्कूबा डाइविंग के लिए था, मैं इसको यहाँ पे एडिट करता हूँ। एडिट करोगे तो नीचे ऑप्शन है इमेज, इमेज के ऊपर टिक लगाओगे और जो इमेज आपको दिखाना है वो आप यहाँ पे रख करके सिंपली इसको अपडेट करोगे। यही काम आपको ट्रिप टाइप के लिए करना है, एक्टिविटी के लिए करना है, डेस्टिनेशन के लिए करना है। जब आप प्रॉपर तरीके से कर लोगे तो सारे के सारे इमेजेस हर एक पेज के ऊपर, हर एक सेक्शन के ऊपर प्रॉपर तरीके से आपको विजिबल हो जाएंगे। अब हम अगर अपने website के ऊपर आएंगे ना यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ, मेरे website के मेन पेज के ऊपर जा रहा हूँ। मेन पेज पे जाने के बाद आप एक चीज़ देखोगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे तो पॉपुलर पैकेजेस बने हुए हैं। ये तो डमी था जो इस थीम ने ऑलरेडी प्रोवाइड किया। अभी हमने तीन प्रोवाइड किए हैं, तीन क्रिएट किए हैं। जाहिर सी बात है मैं चाहूँगा वो यहाँ पे दिखाई दे, तो उसे दिखाने के लिए आपको ये कस्टमाइज़ का ऑप्शन दिख रहा है। एक टैब के अंदर इसको ओपन कर लो और दूसरे टैब के अंदर अपने website को ओपन कर लो। ठीक है, यहाँ से आपको एक ऑप्शन मिलेगा फ्रंट पेज सेटिंग, इसके ऊपर क्लिक करें, पॉपुलर पैकेजेस के ऊपर क्लिक करें तो आपके सामने ये ऑटोमेटिकली ये ड्रैग होकर के आ चुका है। एक चीज़ मुझे पसंद नहीं आया, ये कहता कस्टमाइज फ्रंट पेज सेटिंग ये वो डिटेल। मैंने कहा ठीक है भाई, ये नहीं दिखाना, बाकी सब चल जाएगा। यू कैन मॉडिफाई दिस, ये भी नहीं दिखाना, ये पढ़ने में अच्छा नहीं लग रहा, तो इसको मैंने यहाँ से इरेज कर दिया। यही चीज़ आपको यहाँ पे रिफ्लेक्ट होगा, आप अपने हिसाब से टेक्स्ट को यहाँ पे रख लेना। यहाँ पे आप देखोगे तो पॉपुलर पैकेज वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स जो भी है, यहाँ पे आप उसको देख सकते हो। अब पॉपुलर पैकेज वन का मतलब क्या है, ये वाला, ये सेकंड है, ये थर्ड है। मैंने कहा वन में क्या दिखाना है, स्कूबा डाइविंग। सेकंड में क्या दिखाना है, हॉट एयर। थर्ड में क्या दिखाना है, वो जो ताजमहल वाला था ना वो। तो जितने भी हमने बनाए हैं वो यहाँ पे लिस्ट कर रहा है और मैंने वो लगा दिया। ऑफर दिया था तो ऑफर के लिए यहाँ पे ऑफ करके कितना आया नहीं आया वो सब इसने खुद ही उठा लिया। यहाँ पे नीचे आपको कहता व्यू ऑल यूआरएल कि भाई और भी पैकेजेस तो होंगे, अगर बंदा व्यू पे क्लिक करे, कुछ ऐसे यहाँ पे क्लिक करे तो कहाँ जाए। बेसिकली वो इसी का लिंक है। अगर मैं यहाँ पे एडिट के ऊपर क्लिक करूँ तो इसी जगह पे है। ठीक है, तो इस चीज़ के लिए आपको क्या करना है, आप आ जाओ अपने website के डेस्टिनेशन के पेज पे, यहाँ पे क्लिक करें और जो भी ऊपर लिंक आता है उसको कर लो कॉपी। यहाँ पे आकर के इस हैश को कर दो इरेज और उस लिंक को आपको यहाँ पे कर देना है पेस्ट, ताकि जब भी इस बटन के ऊपर क्लिक हो प्रॉपर तरीके से ये बटन काम करे। राइट नाउ ये काम नहीं कर रहा था। अब अगर हम अपने मेन पेज पे आएंगे और यहाँ से नीचे स्क्रॉल करके, पहले तो आप ये देख लो स्कूबा डाइविंग वगैरह सब यहाँ पे आ चुका है। व्यू ऑल पैकेजेस के ऊपर क्लिक करेंगे तो डेस्टिनेशन यहाँ पे ओपन हो गया। इमेजेस मैंने आपको बताया ही था कि आपको प्रॉपर तरीके से चेंज करना है तो ही विजिबल होगा। अब ये जो इमेज है मैंने आपको बताया ट्रिप के अंदर जाके हर एक का इमेज लगाओगे दिखेगा। नीचे एक ऑप्शन है फीचर्ड ट्रिप, यहाँ पे भी ऑटोमेटिक तरीके से सेलेक्ट है। इसके लिए आपको क्या करना है, एक बैक स्टेप आ जाओ, यहाँ पे एक ऑप्शन है फीचर्ड सेक्शन, जैसे ही यहाँ पे क्लिक करोगे यहाँ भी वही ऑप्शन है। आप देख सकते हो लेटेस्ट में क्या है, कौन सा कैटेगरी आपको यहाँ पे दिखाना है, choose one, choose two, choose three, जो भी आप सेलेक्ट करोगे यहाँ पे वो आ जाएगा। एग्जाम्पल के लिए पहला वाला मैंने कर दिया ये, तो आप देखोगे वो आ चुका है यहाँ पे। दूसरे में कर देता हूँ मैं यहाँ पे हॉट एयर बलून और तीसरे में कर दिया मैंने स्कूबा डाइविंग। तो हमारे हिसाब से हम प्रॉपर इसको सेलेक्ट कर सकते हैं और कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे इसको पब्लिश कर देना है। पब्लिश होने के बाद आप यहाँ पे क्या करोगे, अपने website के ऊपर आकर के इसको एक बार रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे ये सेक्शन यहाँ पे आ चुका है। अब अगर कोई इसके ऊपर क्लिक करता है फीचर्ड एरिया पे तो आप देखोगे इसके डिटेल्ड के पेज के ऊपर ये ले आया। पहले ये नहीं लेकर के आ रहा था क्योंकि वो डमी डेटा था, डेमो जो थीम ने ऑलरेडी प्रोवाइड किया था, बट ये हमारा क्रिएट किया हुआ है। दैट्स वाई उसके डिटेल हम यहाँ पे रीड कर सकते हैं हर एक पोस्ट के। अब चाहे वो हॉट एयर बलून हो, कुछ भी हो, वो डिटेल हम यहाँ पे प्रॉपर तरीके से रीड आउट कर सकते हैं। हमारे website में अगर आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो एक सेक्शन और है, डील्स एंड डिस्काउंट्स। तो ये भी सिंपल ही है, कस्टमाइज़र को एक बार बैक कर लो, इसी के नीचे आपको मिल जाएगा डील्स सेक्शन, ये आपको यहाँ पे ले आएगा। नीचे स्क्रॉल करोगे, भाई डील वन पे क्या दिखाना है, टू पे क्या दिखाना है, थ्री पे क्या दिखाना है, वो आपको यहाँ पे डिटेल्स प्रॉपर तरीके से दिखा देगा। तो आप यहाँ से उसको क्रिएट कर लोगे। इसी के नीचे अगर आप एक और चीज़ देखोगे ना, तो पॉपुलर डेस्टिनेशन का भी ऑप्शन है। आपने मल्टीपल कैटेगरीज बनाए होंगे, डेस्टिनेशंस बनाए होंगे, वो भी आप यहाँ पे पॉपुलर के सेक्शन में डाल सकते हो। बैक आ जाओगे, यहीं आपको ऑप्शन मिल जाएगा डेस्टिनेशन सेक्शन। सेम काम यहाँ भी करना है, वन टू थ्री फोर जो भी है सेलेक्ट करो, आपके पॉपुलर डेस्टिनेशंस जो है यहाँ पे लिस्ट हो जाएंगे। व्यू पे क्लिक करने पे अगेन डेस्टिनेशन वाले पेज का यहाँ पे लिंक दे दोगे तो ये मेन पेज आपका बन करके तैयार हो जाएगा प्रॉपर आपके अकॉर्डिंग, और सारा कुछ होने के बाद आप इसको पब्लिश करोगे। तो अब हम यहाँ पे ये देखते हैं कि इमेजेस कैसे लेकर के आया जाए। राइट नाउ तो ये ख़राब दिख रहा है, वैसे छोड़ूंगा तो अच्छा तो लगेगा नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक्टिविटी भी क्रिएट हो गया, डेस्टिनेशन भी हो चुका होगा जो भी आपने बनाया था, भूटान था, स्कूबा डाइविंग था, क्या था। तो डेस्टिनेशन बेसिकली आपको यहाँ पे प्लेस के नेम देने हैं, ठीक है। एक्टिविटीज़ आप क्या-क्या करवाओगे, ताजमहल कोई एक्टिविटी नहीं है तो आप यहाँ पे स्कूबा डाइविंग कर सकते हो, हॉट एयर बलून पे घुमाएंगे आपको, कुछ ऐसा। और डेस्टिनेशन आपको जगह का नाम, कंट्री का नाम, प्लेस का नाम, जो भी कह लो, वो आपको यहाँ पे दिखाने हैं ताकि प्रॉपर तरीके से यहाँ पे वो ड्रॉप डाउन के अंदर दिखे। अब ये इमेजेस का क्या किया जाए, इसके लिए सबसे पहले तो आप आ जाओ डेस्टिनेशन के ऊपर और जितने भी डेस्टिनेशन क्रिएट किए हैं उसके इमेजेस को यहाँ पे लगाओ। मैं यहाँ पे आता हूँ, एडिट पे क्लिक करते हैं, नीचे स्क्रॉल करके जो भी इमेज हो, मैं तो यहाँ पे रैंडमली कुछ भी सिलेक्ट कर रहा हूँ, लेकिन आप प्रॉपर तरीके से अपने इमेजेस को यहाँ पे लगाओगे। इसके बाद इसको अपडेट के ऊपर क्लिक करेंगे। चलिए स्कूबा डाइविंग हो गया। एक और डेस्टिनेशन यहाँ पे अवेलेबल था, ये पहला वाला जो कि है भूटान नेम से, इसके ऊपर क्लिक करते हैं और इसको भी एक इमेज यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे। ऐड इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे, जो भी आपका इमेज है वो यहाँ से सेलेक्ट करें, नीचे आकर के अपडेट करें। तो डेस्टिनेशन के अंदर हमने सारे इमेजेस यहाँ पे लगा दिए हैं, तो डेस्टिनेशन के पेज के ऊपर वो प्रॉपर तरीके से विजिबल हो जाएगा। इसी तरीके से हमने यहाँ पे एक्टिविटी क्रिएट किया है, तो आप यहाँ पे देखोगे तीनों के इमेजेस लगे हुए हैं, वेल एंड गुड है। ट्रिप टाइप के ऊपर आते हैं, यहाँ भी इमेज लगा होना चाहिए, तो इसको भी आप एडिट करोगे, नीचे स्क्रॉल करके ऐड इमेज मैं फटाफट से इसको यहाँ पे कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे हर जगह इमेजेस प्रोवाइड कर दिए हैं, लेकिन फिर भी अगर हम अपने website के ऊपर आकर के इसको रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे इमेजेस बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि विजिबल ना हो। पॉपुलर पैकेज में विजिबल नहीं हुआ, यहाँ विजिबल नहीं हुआ, बेसिकली कहीं भी नहीं हुआ। लेकिन अगर मैं आपको एक्टिविटी के पेज के अंदर दिखाऊं तो वहाँ होगा, क्योंकि मैंने तीनों एक्टिविटी के इमेजेस दिए हैं। पहले आपको खाली दिख रहा था, अभी आपको तीनों दिखेगा। डेस्टिनेशन के ऊपर जा कर के देखेंगे तो यहाँ भी इमेज दिया है हमने बैकएंड से, यहाँ भी दिखेगा। ट्रिप टाइप के ऊपर आकर के देखेंगे तो यहाँ भी दिखेगा, जो कि आप देख सकते हो। लेकिन मेन पेज के ऊपर ये नहीं आया, तो ये कैसे किया जाए? इस चीज़ के लिए आप आ जाओ अगेन बैक, यहाँ से आपको जाना है ऑल ट्रिप्स के ऊपर और जो भी आपके ट्रिप की इमेज है वो आपको यहाँ पे लगाना पड़ेगा। आप देखोगे कुछ ऐसा है, स्कूबा डाइविंग। मैंने यहाँ पे एडिट के ऊपर क्लिक किया। एडिट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने सारे डिटेल्स आएंगे, जो इंटरफेस ऑलरेडी हमने यहाँ पे काम किया हुआ है। आपको जो भी एडिट करना हो यहाँ पे करें, डिटेल्स यहाँ पे दिख जाएगा। और इन्हीं में से कहीं पे एक ऑप्शन है फीचर्ड इमेज, फीचर्ड इमेज के ऊपर क्लिक करें, सेलेक्ट फीचर्ड इमेज, कौन सा इमेज आपको दिखाना है उसके ऊपर क्लिक करें एंड सिंपली यहाँ पे सेट फीचर्ड इमेज पे क्लिक करके इसको अपडेट करें। Website के ऊपर आकर के आपको इसको रिफ्रेश करना है, तो आप देखोगे इस जगह पे इमेज हमारा अप्लाई हो चुका है। और प्रॉपर तरीके से अगर मैं इस डिटेल को व्यू करूँ ना तो आप देखोगे प्रॉपर तरीके से मैं उसके डिटेल को देख सकता हूँ। इमेज मैंने रैंडमली उठा लिया है, आप ध्यान में रखते हुए प्रॉपर तरीके से इमेज को अप्लाई करोगे। ये हो जाने के बाद आपको अगेन यहाँ से आ जाना है बैक। एक इमेज हमने अप्लाई कर दिया है, हॉट एयर वाले को करते हैं, यहाँ पे क्लिक करोगे। अगेन इसका भी एक फीचर्ड इमेज सेट करना है, तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया, सेट फीचर्ड इमेज, जो भी आपका फीचर्ड इमेज है वो यहाँ से सेट करें और अपडेट करें। अपडेट होने के बाद इसको बैक करेंगे। लास्ट बचा हुआ है हमारा ताजमहल वाला, इसको भी यहाँ पे एडिट करेंगे और यहाँ से इसका भी फीचर्ड इमेज हमें सेट करना है। और इसके बाद सिंपली हमें यहाँ पे इसको अपडेट कर देना है। Website के ऊपर आकर के इसको रिफ्रेश करेंगे तो आप चेक कर सकते हो कि इन तीनों ही जगह पे हमारा इमेज प्रॉपर तरीके से विजिबल है। लोड होने में इसको कुछ सेकंड्स का टाइम लग सकता है। सिमिलरली नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ भी हमारे इमेजेस जो हैं वो प्रॉपर तरीके से विजिबल है और अब ये देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। बजट का ऑप्शन है, ड्यूरेशन है, एक्टिविटीज़ है, डेस्टिनेशंस है, सारे के सारे ऑप्शंस हमें यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। तो काफ़ी ईजिली हमने WordPress का यूज़ करके इतना काम यहाँ पे कंप्लीट कर लिया। अब क्योंकि यहाँ पे हमने मल्टीपल ट्रिप्स टाइप्स क्रिएट कर दिए हैं, डेस्टिनेशन क्रिएट कर दिए हैं, तो अब मैं यहाँ पे आपको ट्रिप टाइप के पेज के ऊपर जाके दिखाता हूँ, जहाँ पे डिज़ाइन बहुत ख़राब था, वो पतला सा दिख रहा था और मैंने आपको कहा था कि जैसे ही तीन चार ऐड करोगे वो सही हो जाएगा। तो अगर मैं आपको यहाँ पे व्यू ऑल पे क्लिक करके दिखाऊँ तो यही एरिया था।
जहाँ पे ये पहले बहुत ही ख़राब दिख रहा था अगर आपको याद हो तो। लेकिन क्योंकि अब हमने इसके डिज़ाइन को फुलफिल कर दिया है और प्रॉपर तीन क्रिएट कर दिए हैं तो देखने में ये अच्छा लग रहा है और इसने आपस में विड्थ जो है वो डिवाइड कर लिया। तो जहाँ भी आपको प्रॉब्लम आता है उसको इग्नोर करें और अपने डिज़ाइन को कंप्लीट करें, तीन चार अलग अलग चीज़ों को ऐड करें, वो अपने आप आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। अब आप एक चीज़ यहाँ पे नोटिस करोगे, एक पेज है हमारे पास ट्रिप्स का। ट्रिप टाइप्स तो हमने क्रिएट कर लिया, वो ऑटोमेटिकली हमें मिल गया, बट एक ट्रिप्स का पेज है। अगर मैं इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो आप देखोगे यहाँ पे टॉप लिस्टिंग है, फिल्टर का ऑप्शन है हमारे पास, डेस्टिनेशंस है, प्राइसिंग है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं जिसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे फिल्टर कर सकते हैं। और यहाँ पे एक व्यू दिख रहा है आपको लिस्ट के अकॉर्डिंग, आप इस जगह पे देख सकते हो, अलग-अलग आपके सामने व्यू है जिसको आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो। तो जैसा भी आपको अच्छा लग रहा है आप रख सकते हो। हमें भी इस पेज को क्रिएट करना है ताकि हमारे website के अंदर भी ये फंक्शनैलिटी यहाँ पे अवेलेबल हो। इस चीज़ के लिए आप क्या करोगे, यहाँ से आपको आना है अपने डैशबोर्ड पे, एक ऑप्शन है यहाँ पे पेजेस, यहाँ से आपको जाना है ऑल पेजेस के ऊपर। ये पेज यहाँ पे होना चाहिए है ट्रिप्स नेम से, अगर मिलता है तो बहुत अच्छी बात है, ना मिले तो हम यहाँ पे खुद क्रिएट करेंगे। आपको यहाँ पे क्या करना है, ऐड न्यू पेज के ऊपर क्लिक करें। इस पेज का नाम मैं यहाँ पे दे रहा हूँ ट्रिप्स, आपको जो नाम देना है आप वो प्रोवाइड करें। नीचे डिफ़ॉल्ट साइड बार, ये पूरा एरिया चाहिए एक्चुअली हमको, वो आपको टिक लगाना है। कोई और डिज़ाइन चाहिए हो तो आप उसको यहाँ से ले सकते हो। यहाँ पे आप देखोगे ऑप्शंस हैं हमारे पास अलग-अलग। इस जगह पे आप देख सकते हो टेम्पलेट है, टेम्पलेट के अंदर आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है ट्रिप लिस्टिंग टेम्पलेट, क्योंकि हमें ट्रिप की लिस्टिंग यहाँ पे दिखानी है। ये हो जाने के बाद आप इसको पब्लिश करोगे, अगेन पब्लिश के ऊपर क्लिक करें और अगर मैं आपको यहाँ से इस पेज को ओपन करके दिखाऊं तो आप देखोगे अपने आप ही इस थीम ने और इस प्लगइन ने इसे क्रिएट करके दे दिया और ये भी यहाँ पे फुल्ली फंक्शनिंग है। आप चाहें तो किसी के ऊपर क्लिक करें और उसके डिटेल को आप यहाँ पे प्रॉपर तरीके से देख सकते हो। लेकिन अगर मैं अपने website के ऊपर आकर के रिफ्रेश करता हूँ तो वो यहाँ पे नहीं दिखा, इंडिविजुअली दिख रहा है। तो आपको इसको मेन्यू में ऐड करना पड़ेगा। मेन्यू में ऐड करने के लिए आप जाओगे अपीयरेंस, मेन्यू, यहाँ से आपको नीचे स्क्रॉल करना है, व्यू ऑल पे क्लिक करें और जो पेज हमने अभी अभी क्रिएट किया ट्रिप्स, ऐड टू मेन्यू के ऊपर क्लिक करें। तो मैं इसको उठा के ऊपर रख देता हूँ ताकि ये हमारे पास यहाँ पे फोर्थ नंबर पे आए और आपको सिंपली यहाँ पे सेव मेन्यू के ऊपर क्लिक करना है। Website के ऊपर आकर के इसको रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे ट्रिप्स का एक ऑप्शन आ गया और ट्रिप टाइप तो यहाँ पे ऑलरेडी था। तो मैं यहाँ ट्रिप्स के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ। जैसे ही क्लिक किया वो as it is page interface हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है।
एक चीज़ और मिसिंग है, वो है कॉन्टैक्ट का पेज। तो कॉन्टैक्ट के पेज को भी हम यहाँ पे बहुत ही ईजिली क्रिएट करेंगे। इस चीज़ के लिए आपको अगेन जाना है पेजेस, ऐड न्यू पेज। जो भी आपको कॉन्टैक्ट के पेज का नाम देना है वो आप यहाँ पे प्रोवाइड करें, कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट अस, जो भी आपको सही लगे। और इसके बाद एक काम मैं करता हूँ यहाँ पे कि डैशबोर्ड को एक जगह पे और ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे आएंगे प्लगइन्स पे, कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन यहाँ पे हमें दिख रहा है। इसका एक शॉर्ट कोड होता है, आपको इसके सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके सेटिंग पे क्लिक करोगे आपको मिलता है शॉर्ट कोड। ये पूरा का पूरा कोड आपको यहाँ से कर लेना है कॉपी। कॉपी करने के बाद मैंने इसको डिफ़ॉल्ट पे ही टिक रहने दिया और इस जगह पे आकर के मैंने उस शॉर्ट कोड को पेस्ट किया। ठीक है, पेस्ट आपको कर देना है। और इसके बाद आप क्या करोगे, यहाँ पे आकर के आपको देख लो, इसको जैसा भी रखना है सेटिंग प्रोवाइड करें, पब्लिश के ऊपर क्लिक करें। इस पेज को भी एक बार मैं यहाँ पे व्यू करके देख लेता हूँ। तो आप देखोगे कॉन्टैक्ट का पेज बन गया। आपकी website के ऊपर कोई भी रिसेंट कमेंट आएगा, कुछ भी आएगा, तो ये सेक्शन भी अपने आप यहाँ पे फुलफिल हो जाएगा। पेज हमारा बन चुका है, लेकिन यहाँ पे अगेन वो हमें मेन्यू बार में देखने को नहीं मिल रहा है। तो इस चीज़ के लिए आपको जाना है अपीयरेंस, मेन्यू, नीचे स्क्रॉल करके व्यू ऑल, कॉन्टैक्ट पे टिक लगा के ऐड टू मेन्यू, और इसको भी आपको यहाँ पे सेव कर देना है। सेव होने के बाद अपने website को एक बार रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हो कॉन्टैक्ट का पेज भी यहाँ पे हमारे पास आ चुका है। और जो भी मैंने आपको डेमो में दिखाया था वो एज इट इज़ इंटरफेस यहाँ पे बन चुका है, लेकिन हमारे पास यहाँ पे अभी पेमेंट ऑप्शन नहीं है। तो अगर मैं यहाँ पे किसी के ऊपर क्लिक करूँ ना तो पेमेंट हो नहीं पाएगा। चेक अवेलेबिलिटी के ऊपर मैंने यहाँ पे क्लिक किया, जो भी हमें रिक्वायरमेंट है डेट वगैरह को सेलेक्ट किया, कंटिन्यू के ऊपर क्लिक किया, प्रोसीड टू चेकआउट के ऊपर क्लिक किया। चलिए इस डिटेल को भी हम लोग प्रोवाइड कर देते हैं। नंबर ऑफ अडल्ट्स, ट्रैवलर्स कितने हैं वो भी हम यहाँ पे फिल कर देते हैं। तो मैंने इसको यहाँ पे फोर किया, प्रोसीड टू चेकआउट के ऊपर क्लिक करें। आप देखोगे ये तो एरिया मैंने आपको बता दिया, जैसे जैसे website के ऊपर काम करोगे ये फिल हो जाएगा। कूपन कोड है तो वो प्रोवाइड कर सकते हो। बुक का एक ऑप्शन है, पे लेटर का ऑप्शन है, पेमेंट मेथड यहाँ पे नहीं है। पेमेंट मेथड को ऐड करने के लिए आपको जाना है यहाँ पे WP Travel Engine, इसके अंदर एक ऑप्शन है सेटिंग, सेटिंग के ऊपर क्लिक करें, स्किप के ऊपर क्लिक करें। यहाँ पे आप देखोगे आपके सामने ऑप्शन है चेकआउट का पेज क्या रहेगा, सारे डिटेल्स में यहाँ पे प्रेजेंट है। हमें यहाँ पे पेमेंट के ऊपर क्लिक करना है। डीबग मोड को यहाँ पे एनेबल करें, यानी कि इसको ऑन करें। कौन कौन सा पेमेंट आपको ऑप्शन देना है, मैंने कहा पेपाल, डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र, जो भी आपको सही लगता है वो रखो। मैंने सारे ही ऑप्शंस अलाउ कर दिए।
सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करें। इसके बाद आपको पेपाल स्टैंडर्ड पे जाना है। पेपाल का जो भी आपका ईमेल एड्रेस है वो प्रोवाइड करे, पेमेंट आपको वहाँ पे मिल जाएगा। बैंक ट्रांसफ़र में आ जाए, आपका बैंक में आपका नाम क्या है, account number, instruction, add account पे करके अपने बैंक डिटेल्स को यहाँ पे प्रॉपर प्रोवाइड करें। चेक से पेमेंट करना है तो वो भी डिटेल पहले आपको यहाँ पे प्रोवाइड करना पड़ेगा, उसी के बाद पेमेंट आपको रिसीव होगा। तो अब अगर मैं आपको अपने website के ऊपर आकर के इसको रिफ्रेश करके दिखाऊं तो आप देखोगे पेपाल का ऑप्शन आ गया, बैंक ट्रांसफ़र का ऑप्शन आ गया, सारे के सारे ऑप्शंस यहाँ पे आ चुके हैं और ये website हमारा पूरे तरीके से बन करके तैयार हो चुका है। जहाँ भी थोड़ी बहुत कस्टमाइजेशन यहाँ पे रहती है वो आप बहुत ही ईजिली कस्टमाइज़र को ओपन करके जिस तरीके से मैंने किया था उन्हीं स्टेप्स को फॉलो करके अपने अकॉर्डिंग इसको क्रिएट कर सकते हो और इस ट्रैवल बुकिंग website को बहुत ही ईजिली क्रिएट कर सकते हो। मेरी पूरी कोशिश थी कि इस वीडियो के अंदर आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप बहुत ही ईजी वे में समझा दी जाए और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.